Welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, यहाँ पर हम आपके लिए लेके आए हैं एक नया प्रोजेक्ट जिसका नाम है add to shopping cart in Angular application. ठीक है, यहाँ पर हम एक Ecommerce वेबसाइट बनाएंगे, Ecommerce वेब एप्लीकेशन बनाएंगे। उसमें हम प्रोडक्ट लिस्ट कराएंगे। प्रोडक्ट में add record, add to cart, इन सारी चीज़ का ऑप्शन होगा। Add to cart करेंगे तो कार्ट में ऐड होगा। कार्ट पे जब हम क्लिक करेंगे तो हमने जो भी कार्ट में डेटा ऐड किया रहेगा उसकी डिटेल्स खुलेगी। ठीक है, तो इन सारी चीज़ों पे वर्क करेंगे। इन सारी चीज़ों पे वर्क करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस पूरे वीडियो को मैंने सात स्टेप में किया है। ठीक है, सात स्टेप में क्या-क्या है वो सारी चीज़ें हम आपको अभी एक एक चीज़ बताते चलेंगे बीच बीच में। ठीक है, तो सबसे पहला क्या है, इंस्टॉलेशन। प्रोजेक्ट को कैसे इंस्टॉल किया जाता है, कैसे रन कराया जाता है, इन पे हम पहले बात करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गए। यहाँ विंडो प्लस आर करके सी एम डी किया और सी एम डी के थ्रू हम डेस्कटॉप पे जंप कर दिए। ठीक है, उसके बाद मेक डायरेक्टरी एक कमांड होता है एम के डी I R का, जिसके थ्रू हम एक फोल्डर बनाने वाले हैं टी सी कार्ट नाम से, और सी डी कमांड के थ्रू टी सी कार्ट के अंदर हम आ चुके हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले एन पी एम इंस्टॉल करेंगे। एन पी एम का लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल करेंगे और लेटेस्ट वर्जन आप लोग जानते होंगे, N P M install hyphen G at the rate Angular slash C L I करके इंटर कर देंगे तो हमारा लेटेस्ट वर्जन Angular इंस्टॉल करके दे देगा। जब से Angular 13 आया है तब से यहाँ पे कुछ काफ़ी नई चीज़ नई चीज़ हमें देखने को मिली है। जैसे कि यहाँ पे आपको Angular का वर्जन नहीं दिखाता कि कौन सा वर्जन इंस्टॉल हुआ है, बाय डिफ़ॉल्ट दिखा देगा। अगर आपने एक बार ग्लोबली मशीन में इंस्टॉल कर लिया तो बस इतना दिखा देगा कि हाँ इंस्टॉल हो चुका है, बस हो गया। ठीक है, अभी देखो ये हमने ऑलमोस्ट ये हमारा इंस्टॉल हो चुका है और अभी यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा चीज़ देखने को नहीं मिलेगा। तो जैसा कि यहाँ पे R X J S library import हो रही है हमारी नोड मॉड्यूल के अंदर, और बस हो गया। देखो यहाँ पे लिखा उठा twenty two package are looking found. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा Angular इंस्टॉल हो चुका। अब यहाँ हम एन जी न्यू कमांड के थ्रू हम प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। तो N G new space e cart, e cart ना जैसे लिख के एंटर करेंगे यहाँ दो ऑप्शन मांगेगा। ठीक है, पहला ऑप्शन मांगता है कि would you like to routing, तो आपको येस करना है। दूसरा, स्टाइल शीट का कौन सा फ्रेमवर्क आप यूज़ करना चाहते हैं, C S S, S, S C S S, less. तो मैं सी एस एस चूज़ करूँगा, आपको जो भी चूज़ करना हो कर सकते हैं। मैं सी एस एस में एंटर किया तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट इंस्टॉलेशन शुरू हो चुका है। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, बहुत थोड़े टाइम में ही इंस्टॉल हो जाता है। और आपको एक चीज़ बता दूं, सारी चीज़ स्टेप बाय स्टेप करूंगा, आप भी फॉलो करते चलिए। अभी ये हमारा इंस्टॉलेशन प्रोसेस है, मतलब नंबर फर्स्ट पार्ट चल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, हमारा इंस्टॉल हो चुका है, सक्सेसफुली इनिशियलाइज गिट हो चुका है। अब यहाँ सी डी कमांड के थ्रू हम ई कार्ट के अंदर आ चुके हैं और कोड स्पेस डॉट लिखने के बाद हम इसे विजुअल स्टूडियो कोड पे ओपन कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा लोड थोड़ा टाइम ले रहा है लोड होने में। वेल ओके, ओपन हो गया। इसको मैं फुल स्क्रीन कर लेता हूँ और यहाँ कंट्रोल प्लस टिल्ड बटन के साथ हम इसका कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेते हैं।
हालांकि यहाँ पे हम प्रोजेक्ट को रन नहीं कराएंगे, रन अपने कमांड प्रॉम्प्ट पे ही कराएंगे, ठीक है। तो ये सारे फाइल्स एंड फोल्डर हैं लेफ्ट साइड में आपको दिख रहे हैं। एस आर सी के अंदर बेसिकली हम वर्क करने वाले हैं, जिसमें हमारा काम है। ऐप कंपोनेंट के अंदर ये सारे फाइल्स हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब इसी पे हम वर्क करने वाले हैं और मैंने पिछले पीरी-, पिछले वीडियो में बताया है। तो चलिए रन कराने के लिए हम कमांड देते हैं N G S hyphen O, और ये कमांड हमारा क्या करेगा, हमारे प्रोजेक्ट को सर्व करेगा, बिल्ड करेगा और रन करके आउटपुट दे देगा। साथ ही साथ हम एक कमांड प्रॉम्प्ट और ओपन करते हैं जहाँ पे हम इसके अंदर कुछ कंपोनेंट्स बना लेते हैं। तो अब हमारा यहाँ पे स्टार्ट हो गया है project run and create component part, ठीक है। तो प्रोजेक्ट रन करा लिया हमने, अब क्रिएट कंपोनेंट करके देखते हैं। देखो हमारा प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट रन होना स्टार्ट हो चुका है। अब क्या कर रहा है, जनरेटिंग ब्राउजिंग एप्लीकेशन बंडल्स, ठीक है। ये सारे बंडल्स को चेक करेगा। अब चलो यहाँ पे लेफ्ट एक और राइट साइड पे मैंने कमांड प्रॉम्प्ट ओपन किया, यहाँ पे कमांड टाइप किया N G G C component slash header. इसका मतलब हुआ एन जी मतलब Angular का कमांड है, जी मतलब जनरेट, सी मतलब कंपोनेंट, और कंपोनेंट्स जो मैंने पूरा लिखा वो एक कंपोनेंट नाम का फोल्डर है, उसके अंदर हेडर नाम का एक कंपोनेंट जनरेट करके दे देगा अभी, ठीक है। तो ये आपके इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है कि कितनी स्पीड में ये कंपोनेंट जनरेट करता है। तो देखो हमारा कंपोनेंट जनरेट हो गया, और मैं साथ ही साथ दो टर्मिनल इसलिए ओपन किया हूँ। देखो जैसे कंपोनेंट जनरेट होता है वैसे ही यहाँ पे मुझे लेफ्ट साइड में फिर से रिफ्रेश होकर पेज हमारा लोड होता है। अब दूसरा हमने प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स नाम का कंपोनेंट बनाना है, तो हमने प्रोडक्ट्स क्लिक करके एंटर किया, तो देखो ऑटोमेटिकली जैसे बनेगा वैसे लेफ्ट वाले कंपोनेंट कमांड पे अब ऑटोमेटिकली देखो जनरेट होने लगता है, ठीक है। अगेन हम बनाएंगे कार्ट नाम से। एक्चुअली ये सारी बेसिक चीज़ें हैं, इसको आपको पता होना चाहिए, लेकिन मैं ये अज्यूम करके चल रहा हूँ कि आप लोग को नहीं पता होगा। तो यहाँ पे कार्ट नाम का बन गया है कंपोनेंट। अब इसके बाद फिर नेक्स्ट कंपोनेंट हमारा बनने वाला है फुटर नाम का, तो फुटर नाम का कंपोनेंट हमारा बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे फुटर नाम के कंपोनेंट में फ़िलहाल तो फुटर नाम के कंपोनेंट में बना ले रहा हूँ, पर इस पर भी वर्क नहीं करूँगा, वर्क इसका इसमें नेक्स्ट वीडियो में करूँगा, ठीक है, क्योंकि हम बहुत कूल फुटर बनाने वाले हैं। एंड द लास्ट यहाँ पे एक मैं सोच रहा हूँ कि पहले सर्विसेज भी ये एक बना ही लेता हूँ, क्योंकि अ, हमारा सर्विसेज के साथ भी वर्क होने वाला है, तो यहाँ पे एक सर्विसेज भी हम इसी टाइम पे बना लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने अभी तक हमने टोटल इतना सीखा है कि एक प्रोजेक्ट इनिशियलाइज किया और एक कंपोनेंट बनाना सीखा। अब देखो सर्विसेज बनाने के लिए हम कमांड सिंपली क्या देंगे, N G G space S space services slash services करेंगे, तो इससे हमारा क्या होगा, सर्विसेज बन के तैयार हो जाएगा। तो चलिए हम हिट करते हैं ये कमांड। तो यहाँ पे हम आते हैं N G G one second services.
स्लैश, नहीं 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 नहीं, पहले जी के बाद एस करना है, फिर स्पेस करना है, फिर सर्विसेज नाम का फोल्डर नेम रहेगा, उसके अंदर एपीआई नाम की सर्विस रहेगी। तो आप लोग चलो लेफ्ट साइड में दिखाता हूँ ऐप कंपोनेंट के अंदर आपको यहाँ पर देखो, यहाँ पे जैसे कंपोनेंट्स है उसी तरह देखो सर्विसेज भी आ गया तुरंत, ठीक है। तो कंपोनेंट्स के अंदर कंपोनेंट रहेगा, सर्विसेज के अंदर सर्विसेज की फाइल रहेगी। तो अभी हमारा प्रोजेक्ट रन हो गया है, आप लोग देख सकते हैं बहुत कूल दिख रहा है। चलिए अब बूट स्ट्रैप ऐड करना बताते हैं। तो यहाँ पे गेट बूट स्ट्रैप डॉट कॉम पे आए और यहाँ गेट स्टार्टेड पे क्लिक किया और सी एस एस फाइल को हमने यहाँ से सिंपली कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद अपने index dot H T M L पे आएंगे और index dot H T M L में मैं आपको बता दूँ लिंक टैग के नीचे हमको इसको पेस्ट कर देना है। ये सारी चीज़ सभी वीडियो बताता हूँ इसलिए थोड़ा सा जल्दी बता रहा हूँ, ठीक है। अगेन हम जे एस फाइल को भी सेम इसी तरीके से कॉपी कर लेंगे। तो यहाँ से हमने जे एस को कॉपी करा और कॉपी करने के बाद इसको हम ऐप रूट के नीचे पेस्ट करेंगे, ठीक है। परफेक्ट। नाउ सेव कर देंगे फॉर्मेटेड डॉक्यूमेंट के साथ। इसको मैंने सेव करा और इसको क्लोज़ कर दूंगा क्योंकि इसका काम नहीं। अगेन एक बार ब्राउज़र पे आता हूँ, ई कार्ड देता हूँ, ठीक है, सारी चीज़ें ओके हैं। अब हम क्या करने वाले हैं, हम सबसे पहले तो अपने एक फास्ट शिपिंग नाम का आइकन एक है, बहुत शानदार है, उसमें एक वैन बना रहता है, वैन में बहुत स्पीड में फास्ट वैन चलती रहती है, ठीक है। तो उसका आइकन हम यूज़ करेंगे। बेसिकली हम इसको इसलिए सर्च कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हम फॉन्ट ऑसम यूज़ करने वाले हैं, तो उसका स्क्रिप्ट का सीडीएन हमें यहाँ मिल जाएगा। देखो ये स्क्रिप्ट का सीडीएन मैंने यहाँ से कॉपी करा, आप भी यहाँ से कॉपी कर सकते हो डब्ल्यू थ्री स्कूल से जाके, ठीक है, कोई इशू नहीं। तो यहाँ पे आने के बाद आपको index dot H T M L पे आना और लिंक टैग के नीचे फिर से इसको पेस्ट कर देना है, मतलब बूट स्ट्रैप के जस्ट नीचे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करके हमने इसको सेव कर दिया, ठीक है, इसको हम सेव कर दिए। और अब एक बार अपने प्रोजेक्ट पे आते हैं। ये हमारा यहाँ पे हमने फास्ट फॉन्ट ऑसम इम्प्लीमेंट कर लिया है, ठीक है। <clears throat> फॉन्ट ऑसम लगाने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करने वाले हैं। अभी तो ये सारी चीज़ें आपको दिख रही है, ठीक है, पर इसको हम हटा देंगे सारी सारी चीज़ें। तो सबसे पहले इसको क्लोज़ करते हैं। क्लोज़ करने के बाद यहाँ app component dot H T M L पे आते हैं और यहाँ पे कंट्रोल ए के साथ सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं हमारा बूट स्ट्रैप क्लास वर्क कर रहा है कि नहीं। तो पहले एच टू लिखते हैं, एच टू में टेक्स्ट सेंटर क्लास देते हैं। टेक्स्ट सेंटर देने के बाद इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऐड, Add to cart, नहीं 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 यहाँ पे नहीं, यहाँ पे लिखा जाएगा add to cart in, add to shopping cart in Angular, ठीक है। जो भी आप लिखना चाहो, वट एवर जो भी लिखना चाहो वो लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपली लिख रहा हूँ Add to Shopping Cart लिख देता हूँ, shopping cart.
आर्ट नहीं भाई कार्ट, ठीक है, इन Angular, ठीक है। बेसिकली मुझे टेस्ट करना है कि हमारा ये चल रहा है कि नहीं, तो मैं इसको एक बार रिफ्रेश मारता हूँ और चेक करता हूँ। Add to shopping cart in Angular और क्लास सेंटर वर्क कर रहा है, इसका मतलब हमारा बूटस्ट्रैप प्रॉपरली वर्क कर रहा है। सो इट्स गुड। और मैं इसको रिमूव करता हूँ, ये हमारे नन ऑफ यूज़ है। और यहाँ पर सिंपली ऐप हेडर को कॉल करता हूँ, क्योंकि मैं यहाँ पे हेडर कंपोनेंट के साथ वर्क करने वाला हूँ। सो यहाँ पे अब हेडर वर्क्स दिख रहा है, ठीक है। तो चलो अब हेडर कंपोनेंट ढूंढते हैं कहाँ है, कंपोनेंट्स के अंदर, हेडर्स के अंदर, ठीक है, header component dot H T M L पे आते हैं और यहाँ पर सबसे पहले एक शानदार सा नैव बार बनाते हैं। नैव बार बनाने के लिए पहले हेडर टैग लेता हूँ, जिससे कि हेड के सेक्शन के अंदर रहे, और उसके बाद डिव क्लास लेता हूँ और यहाँ पर लेता हूँ nav bar dot B G primary dot, और यहाँ पे हम शेडो स्मॉल दे देते हैं, ठीक है। तो जैसे इसको लिख के हम एंटर करेंगे, हमारा नैव बार के लिए वर्क होना शुरू हो जाएगा। अब अगेन इसके अंदर एक डिव क्लास फिर से लेते हैं और div dot nav bar hyphen brand text align center कर देते हैं जस्ट, ठीक है। यहाँ पे हम एक काम करते हैं, अलाइन आइटम सेंटर करते हैं, अलाइन आइटम सेंटर, और इसका डिस्प्ले डीफ्लेक्स कर दे देते हैं, ठीक है। क्लास डीफ्लेक्स देने से हमारे वेल मैनेज रहेगा, ठीक है। Okay, now one second, D flex है, एस फ्लेक्स नहीं है, ठीक है। और ऊपर यहाँ पे एक काम करते हैं, यहाँ पे नैव बार हाइफन डार्क कर देते हैं, जिससे कि इस पर कुछ भी कंटेंट लिखूँ तो एक्चुअली वाइट कलर से दिखे, ठीक है। Okay, now great, it's working fine. और यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक आई क्लास लेते हैं और फाफा आइकन के थ्रू, फाफा मतलब फॉन्ट आसाम का आइकन है, तो F A S dot F A hyphen fast shipping, यहाँ पे टाइप करेंगे shipping, shipping hyphen fast, enter करके, और यहाँ पे देते हैं ई कार्ड, ठीक है। ई कार्ड नाम से हम एप्लीकेशन बनाए हैं, तो यहाँ पे ई कार्ड देंगे स्ट्रॉन्ग टैग के अंदर ई कार्ड। सेव करके एक बार चेक कर लेते हैं कि कैसा दिख रहा है। मान लो हो सकता है कुछ चीज़ें वर्क ना कर रही हों, तो पहले एक बार एक काम करते हैं, सेव करके चेक करते हैं। चलो ओनली ई कार्ड हमारा दिख रहा है और बाकी कोई भी चीज़ नहीं दिख रही, तो ये तो बहुत गड़बड़ काम है। तो एक काम फिर से एक बार फिर से डब्ल्यू थ्री सी स्कूल हमें लगता है खोल के चेक करना पड़ेगा कि हमारा फॉन्ट आइसम आइकन क्यों वर्क नहीं कर रहा, सी डी एन में प्रॉब्लम है या हमारे आइकन को लिखने में कुछ गड़बड़ी है। तो एक काम करते हैं, अगेन सेम चीज़ हम टाइप करते हैं, fast shipping icon with W three C school, और यहाँ पर जैसे लिख के एंटर करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले तो uh, देख लेते हैं हमने क्या लिखा है, F A S फास्ट ओके, हमने शिपिंग की स्पेलिंग में पी ओनली वन टाइम लिखा है, आई थिंक यही एरर है। तो इसको पूरा कॉपी करते हैं, कॉपी करने के बाद अपने कोड पे आके पेस्ट करते हैं। देखो नहीं नहीं मैंने शिपिंग सही लिखा था यार, सही लिखा था इसको, फिर क्या इशू है? आई थिंक कुछ इशू है, पर कोई इशू नहीं है। मैं काम कर लेते हैं, आ, इसको यहाँ से एक बार फिर से कॉपी कर लेते हैं इस वाले को। आई थिंक कुछ तो इशू है कहीं, वर्क क्यों नहीं कर रहा। सी डी एन भी हमने पुट किया है तो वर्क क्यों नहीं कर रहा। यहाँ पे फिर से पेस्ट करते हैं, सेव करते हैं, अभी भी वर्क नहीं किया। एक मिनट इसको हम चेक कर लेते हैं क्या इशू है, एक बार रिलोड करते हैं। ओके, एक्चुअली हमारी प्रॉब्लम ये थी कि हमने सी डी एन पेस्ट जो किया था वो गलत किया था, वो बूटस्ट्रैप बार बार दोबारा भी कॉपी हो गया था। हमने फॉन्ट ऑसम के सी डी एम को प्रॉपरली नहीं इंपोर्ट करा पाया था। तो सी डी एन को जब आप कॉपी करेंगे, कॉपी करके पेस्ट करेंगे ना, तो वो प्रॉपरली वर्क करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम फॉन्ट साइज़ 35 पिक्सल रख दे रहे हैं और उसके बाद देखो हमारा फास्ट शिपिंग आइकन कितना शानदार लग रहा है, ठीक है। एक वैन है उसमें बहुत फास्ट से चल रहा है ऐसा लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे फॉन्ट साइज़ भी हम 25 पिक्सल पुट कर देते हैं और सेव कर देते हैं। एक बार चेक कर लेते हैं हमारा कैसा दिख रहा है, ठीक है। लेकिन अभी थोड़ा गैप नहीं है तो गैप कर देने के लिए at the rate N B S P देना पड़ेगा। इसको 30 पिक्सल कम से कम कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर at the rate N B S P दे देते हैं। ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं, बहुत स्मॉल चीज़ें हैं, आप, आप कोई भी कर सकते हो। मुझे इतना डिज़ाइनिंग का ज्ञान नहीं है जितना आपको है, ठीक है। तो ठीक है, अभी सही है। अब एक काम कर लेते हैं, इसको यहाँ पर एक सर्च बार लेते हैं ड्यू टैग के बाहर, ठीक है। तो नहीं, ड्यू टैग के बाहर नहीं, अंदर ही करेंगे। एक नया ड्यू टैग बनाएंगे और वहाँ पे फॉर्म ग्रुप देंगे, ठीक है। फॉर्म को ग्रुपिंग करेंगे फॉर्म ग्रुप के थ्रू। यहाँ पर एक इनपुट टैग लेते हैं, इनपुट टैग में टेक्स्ट और प्लेस होल्डर देते हैं, प्लेस होल्डर सर्च प्रोडक्ट, ठीक है। इसका क्लास हम दे देते हैं form control. Okay, form, form control जो क्लास हमने बनाया उसको हम यहाँ से काम करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं सीएसएस के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे सीएसएस हम क्या करेंगे, सीएसएस को में कुछ हम थोड़ा सा राइट कर दे रहे हैं। तो यहाँ पे हम सबसे पहले बॉर्डर दे देते हैं, बॉर्डर रेडियस में दे देते हैं 5 पिक्सल, और यहाँ पे हम मार्जिन, मार्जिन टॉप या मार्जिन लेफ़्ट करते हैं पहले, क्योंकि लेफ़्ट साइड से बहुत पास में रहेगा, तो मार्जिन लेफ़्ट 25 पिक्सल दे देता हूँ। और इसके बाद यहाँ पे मैं देता हूँ विड्थ, विड्थ यहाँ पे मैं देता हूँ सिक्स हंड्रेड पिक्सल। और उसके बाद यहाँ पे और भी चीज़ें हम देख लेते हैं। अब यहाँ पे मुझे एक स्पैन टैग लेना पड़ेगा। स्पैन टैग बेसिकली हमारा वर्क ये करेगा कि स्पैन टैग में हम सर्च का आइकन लगा सकते हैं, ठीक है। स्पैन टैग के साथ हम सर्च का आइकन बहुत ईजिली इंपुट कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लास में F A, F A S dot F A hyphen search, ठीक है। ये तो यहाँ पे हम सर्च का आइकन लगा रहे हैं और साथ में सर्च आइकन नाम से एक अलग से भी क्लास बना रहे हैं। इस सर्च आइकन की क्लास को हम अपने अकॉर्डिंगली मैनिपुलेट कर सकते हैं with the help of C S S. देखो अभी हमारा सर्च, अ, प्रोडक्ट बहुत शानदार इनपुट आ रहा है, लेकिन आइकन कहीं और भाग जा रहा है, ठीक है। तो इसको यहाँ सिंपली यहाँ से कॉपी करते हैं। कॉपी करने के बाद अपने सी एस एस पे आते हैं। कहाँ गया हमारा सी एस एस, ये रहा सी एस एस। और यहाँ पे एक और क्लास, मतलब इसी क्लास को चेंज करते हैं, ठीक है। Curly bracket open and close, और यहाँ पर हम इसको जेड इंडेक्स टेन दे देते हैं सबसे पहले तो, ठीक है। उसके बाद, अ, यहाँ पर हम पोजीशन दे देते हैं, पोजीशन एब्सोल्यूट करते हैं यहाँ पे, क्योंकि एब्सोल्यूट पोजीशन सही रहेगा। और यहाँ पे राइट साइड से मैं दे रहा हूँ इसको फिफ्टी सिक्स, फोर्टी एट कर देता हूँ प्रोबेबली, हाँ ठीक है फोर्टी एट रखता हूँ और फोर्टी एट परसेंट करता हूँ, ठीक है। तो अभी एक बार चेक कर लेते हैं, चेक करके तब बताते हैं। और यहाँ कलर इसको ब्लू दे देता हूँ, सेव करता हूँ। अब देखो सही है, लेकिन मैं थोड़ा इंस्पेक्ट करके आता हूँ। इंस्पेक्ट में यहाँ पे इसकी डिज़ाइनिंग अपने हिसाब से सेट कर देते हैं। तो यहाँ पे आते हैं, इसको पहले सेट करते हैं राइट साइड से फोर्टी, फोर्टी सेवन, फोर्टी सिक्स, ठीक है फोर्टी सिक्स सही है। और यहाँ पे मैं टॉप भी सेट करना पड़ेगा, टॉप फाइव परसेंट नहीं सही है, थर्टी वन, ठीक है, thirty two, thirty one, thirty one सही रहेगा, ठीक है। तो थर्टी वन ही रखते हैं, फोर्टी सिक्स, थर्टी वन, ठीक है। फोर्टी सिक्स राइट है रहेगा, तो इसको सबसे पहले फोर्टी सिक्स करते हैं राइट को, और यहाँ पर इसको हम, अ, टॉप डिसाइड, डिसाइड कर देते हैं थर्टी वन परसेंट, ठीक है। सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद आप इसको रन करा के आप चेक करोगे तो आपको एकदम प्रॉपरली दिखेगा आइकन। <clears throat> सॉरी। <clears throat> तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, बटन को एक बटन बना लेते हैं। बटन का class B T N hyphen B T N primary आप लोग जानते ही हैं, लेकिन यहाँ पर जो हमारा बटन का मेन चीज़ वर्क है उसको मैं आपको दिखाता हूँ। ये तो बटन बन गया। अब यहाँ पर हम एक वो लेते हैं, आइकन लेते हैं, ठीक है। वो आइकन हमारा कार्ड का आइकन रहेगा, ठीक है, बहुत शानदार लगेगा। तो आई टैग के साथ हम F A S dot F A hyphen cart hyphen plus, ठीक है, कार्ट के अंदर प्लस बना रहेगा। एंटर करके सेव कर देते हैं, ठीक है। और सेव करने से पहले हम एक काम करते हैं, यहाँ पर चेक कर लेते हैं, ठीक है। बहुत शानदार लग रहा है कार्ड। इसका थोड़ा साइज़ बढ़ा बड़ा करना पड़ेगा। उससे पहले यहाँ पे हम कुछ बैजेस ऐड कर लेते हैं। एक सेकंड पहले बड़ा कर लेते हैं स्टाइल। इसको भी हम फॉन्ट साइज़ थर्टी पिक्सल रख देते हैं, जिससे कि एटलीस्ट थोड़ा सा बड़ा दिखे। <clears throat> आप एक बार इसको चेक कर सकते हैं। देखो अब बहुत बड़ा सा दिख रहा है, मस्त लग रहा है, ठीक है। तो हमारा कार्ड का ये भी बड़ा हो गया है। और अब इस पर हम एक बैज लगा देते हैं। बैज आप लोग जानते होंगे, बेल नोटिफिकेशन के लिए यूज़ किया जाता है बैजेस। तो वहाँ पे बेसिकली ये डिनोट करता है कि कितने नोटिफिकेशन आ रहे हैं, वन टू थ्री उसी तरीके से। तो यहाँ पे एक डिव क्लास लेंगे, डिव का क्लास बैज रखेंगे और उसका बैकग्राउंड कलर हम डेंजर रख देते हैं, ठीक है। डेंजर कलर से रेड कलर से दिखेगा। और इनिशियली हम इसको वन या थ्री रखते हैं, थ्री रखते हैं, सही है, ठीक है, थोड़ा दिखना चाहिए। तो इसको सेव करते हैं, देखो यहाँ पे थ्री नोटिफिकेशन में दिख रहा है। एक्चुअली इस सब सारी चीज़ों पे हम लोग वर्क करेंगे, ठीक है, इन सारी चीज़ों पे हम वर्क करेंगे। तो हमारा हेडर पार्ट ऑलमोस्ट डन हो चुका है और अब नेक्स्ट पार्ट हमारा चलने वाला है इसका प्रोडक्ट का, ठीक है। तो अब प्रोडक्ट पे वर्क करेंगे। तो ये हमारा हेडर डन हो चुका है। तो अब यहाँ हम प्रोडक्ट पे आते हैं और यहाँ प्रोडक्ट पे हम सबसे पहले तो प्रोडक्ट वाले कंपोनेंट सिलेक्टर को कॉल करके यहाँ पर हम पेस्ट कर लेते हैं। हालांकि अभी इस तरह बार बार लिखना नहीं पड़ेगा, इसको हम आउटर राउटर आउटलेट के साथ सेट कर देंगे, लेकिन अभी यहाँ पे ऐसे कर रहे हैं आपको दिखाने के लिए, ठीक है। तो प्रोडक्ट वर्क दिख रहा है, हालांकि अनरिस्पॉन्सिव है। आप लोग डिज़ाइनर अच्छे हो, हमसे अच्छे स्मार्ट हो, तो आप अच्छा डिज़ाइन कर सकते हो। तो चलो प्रोडक्ट पे आते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा वर्क करते हैं, मज़ा आता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम <clears throat> यहाँ पे एक कार्ड टॉप लेते हैं, ठीक है, एक डिव के साथ, और उसको कंटेनर फ्लूइड पे रखते हैं, एंटर करते हैं और इसके अंदर फिर से एक कंटेनर लेते हैं, जिसको डी फ्लेक्स रखते हैं, एंटर करते हैं, इसके अंदर फिर से एक डिव लेते हैं और उसका आइटम टाइप को हम देते हैं और इसको हम मल्टीपल टाइम्स कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। एक्चुअली हाँ, इसको मल्टीपल टाइम्स कॉपी पेस्ट करेंगे तो फोर टाइम्स मैक्सिमम कर ले रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि इन सारी चीज़ों को हम एनजी कंटेनर के थ्रू करने वाले हैं, ठीक है। एनजी कंटेनर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर आप लोग नहीं जानते तो जान लीजिए। पहले चलो कार टॉप को डिज़ाइन कर लेते हैं। तो यहाँ कार टॉप पे हम कुछ चीज़ें पहले से इनिशियली सेट कर देते हैं इसकी प्रॉपर्टी को, जैसे हम्म, सबसे पहले तो डिस्प्ले रखते हैं फ्लेक्स, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे हम मार्ज मिनिमम विड्थ दे देते हैं ज़ीरो और विड्थ रैप देते हैं, वर्ड रैप देते हैं ब्रेक वर्ड, <clears throat> ठीक है। एंड बैकग्राउंड कलर में आप, मैं यहाँ पे कॉर्न सिल्क दे देता हूँ, थोड़ा सा मतलब देखना चाहिए क्योंकि कैटेगरी यहाँ पे मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा कलर अलग दिखना चाहिए। और बॉर्डर कलर मान लो बॉर्डर क्लिप रखता हूँ, नहीं बैकग्राउंड क्लिप रखता हूँ, बैकग्राउंड क्लिप होता है, ठीक है। तो वन सेकेंड, क्योंकि हाइड हो रहा है, ये रहा बैकग्राउंड क्लिप, ठीक है। बैकग्राउंड क्लिप को मैं बॉर्डर बॉक्स ही रखता हूँ, कंटेंट बॉक्स कर दूँ, इसको मैं अगर बॉर्डर बॉक्स करता हूँ, ठीक है, बॉर्डर बॉक्स ही रखता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे पोजीशन को रिलेटिव रखा मैंने, ठीक। और इसके फ्लेक्स डायरेक्शन को हम कॉलम वाइज देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर बॉर्डर रेडी बॉर्डर सेट करते हैं, वन पिक्सल सॉलिड ब्लैक कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वन पिक्सल सॉलिड ब्लैक हमने कर रखा, सेव करा और यहाँ बॉर्डर रेडियस में zero point two five R E M रख देते हैं और सेव कर देते हैं। एक बार चेक करते हैं, अभी आपको कुछ दिखेंगे सिर्फ ब्लैक पट्टी नीचे देखो डार्क सी दिख रही होगी वन पिक्सल का, ठीक है। एक्चुअली ये इसलिए है, अभी यहाँ पे कंटेंट तो कुछ पड़ा नहीं कार्ड टॉप पे, तो इसलिए अभी आपको ऐसे दिख रहा है, लेकिन कार्ड टॉप पे जब भी कोई कंटेंट पड़ जाएगा तो आपको अलग तरीके से दिखेगा, ठीक है। तो चलिए इसको मैं आपको दिखा ही देता हूँ। तो यहाँ पे मैं आता हूँ, आइटम सेट करता हूँ, ठीक है। और आइटम को भी थोड़ा सा डिजाइनिंग दे ही देता हूँ कुछ आइटम की क्लास को। तो यहाँ पे चलो मैं एक ए टैग लेता हूँ और एक I M G tag लगा देता हूँ, अब वहाँ पे दिखने लगेगा, ठीक है। सेव कर दिया, कॉपी करूँगा, सभी पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ कॉर्न सिल्क कलर दिखा, बैकग्राउंड कलर, और थोड़ा बॉर्डर रेडियस थोड़ा घुमा दो, तो यही चीज़ मैं सेट कर रहा था। तो यहाँ पे जो इमेज का मैंने लिंक डाला है, ये लिंक हमने फ्लिक्स कार्ड से निकाला हूँ, तो आप भी निकाल सकते हो फ्लिक्स कार्ड से, आप जो भी चाहो वो निकाल सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे एच सिक्स में दे रहा हूँ ऑल प्रोडक्ट्स, ठीक है, इसी तरीके से मैं इन सारी चीज़ों को चेंज कर देता हूँ। अभी तो सभी पे ऑल प्रोडक्ट्स दिख रहा है, ठीक। अब इस पे सब सभी पे मैं चेंज करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ऑलमोस्ट सारी चीज़ें हमारी सेट हो चुकी है। और ओके, अभी ये एरर दे रहा है, ये बहुत बड़ा आ रहा है, तो इसको छोटा कर देते हैं। चलो, तो छोटा करने का बहुत तरीका है, बट हमें छोटा ही नहीं करना, इसको सिक्वेंशियल सेट करना है कि पूरे सीक्वेंस में रहे और एक बहुत वेल मैनेज तरीके से दिखे, ठीक है, कि कंटेंट भी सेंटर पे रहे, इमेज भी सही से दिखे। तो इसके लिए अपन क्या करेंगे, थोड़ा सा चलो इसको डिजाइनिंग करके आपको दिखाते हैं, थोड़ा सा सीखते हैं डिजाइनिंग। विड्थ हम यहाँ पे इसको दे दे रहे हैं eighty five, eighty ninety pixel, twenty, twenty one, ठीक है, विड्थ हंड्रेड नाइनटीन परसेंट, चलो ठीक है। देखो तो यहाँ पे हमारा विड्थ मार्जिन टॉप है तो सही है, नहीं टेक्स्ट लाइन सही वर्क भी नहीं कर रहा। एक काम करते हैं, पहले इसको अपना पुट करते हैं इसमें, ठीक है। अभी हमारा सही दिख रहा है, लेकिन अभी भी देखो कंटेंट हमारा कहीं और भाग रहा है लेफ्ट साइड, तो कंटेंट भी हमारा सेंटर पर होना चाहिए। जैसे ज्वेलरी है, ज्वेलरी एकदम सेंटर पे लिखा होना चाहिए। तो इसको थोड़ा सा सेट करने के लिए चलो यहाँ पे थोड़ा सा हम स्टाइलिंग देते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देते हैं मार्जिन, और मार्जिन रखते हैं ज़ीरो पिक्सल एंड फिफ्टीन पिक्सल। उसके बाद यहाँ पर हम टेक्स्ट अलाइन सेंटर रखते हैं। देखो टेक्स्ट अलाइन सेंटर देने के बाद ये ऑटोमेटिकली भागने लगा ना। अब इसको यहाँ पे हम बाय डिफ़ॉल्ट सेट कर देते हैं, सेव करते हैं। देखो यहाँ पे ये टेक्स्ट तो हमारा अभी टेक्स्ट भी अभी भाग रहा है, ठीक है। तो चलो इसको हम थोड़ा सा और भी सेट करते हैं। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे एक और बनाते हैं टेक्स्ट, और नहीं आइटम्स, आइटम्स का इमेज जो हो उसका विड्थ सिक्सटी फाइव पिक्सल हो जाए। अब देखो पूरा सब सेट हो गया, ठीक है। कंटेंट भी सेट हो गया, हमारा वर्ड भी देखो एकदम सेंटर पे आ रहा है। तो ये रहा हमारा पूरा का पूरा कैटेगरी सेक्शन, ठीक है। यहाँ पे कैटेगरी सेक्शन को सेट किया। चलो हॉवर कर देते हैं, हॉवर पे दिखा देते हैं कि माउस ले जाते ही कलर ब्लू हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम आइटम के ए टैग पे हम ब्लू कर दिए, देखो माउस ले जाते ही कलर ब्लू हो जा रहा है सभी का। तो ऑल प्रोडक्ट इलेक्ट्रॉनिक्स ज्वेलरी, ठीक है। तो आई थिंक कि इतनी सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। अभी बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, एकदम इजी स्टेप में मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारा ऑलमोस्ट सारी चीज़ डन हो चुकी है, बट इसको अभी हम कंटेनर में सेट करने वाले हैं। इसको एक कंटेनर में कर देंगे और यहाँ पे प्रोडक्ट भी जो दिखेगा उसको भी एक कंटेनर में अलग कर देंगे, ठीक है। उससे पहले मैं फेक स्टोर एपीआई गूगल पे सर्च करता हूँ और यहाँ पे ये रहा हमारा फेक स्टोर एपीआई। ये एपीआई से ही हम पूरा डेटा निकालेंगे क्योंकि ये बहुत अच्छी एपीआई है, shopping cart के लिए इसमें बनी है, डमी है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमें सारा डेटा मिल जाता है वेल मैनेज तरीके से। तो यहाँ पे मैं इसके गिटहब पे आया और यहाँ प्रोडक्ट वाले यूआरएल को हिट किया। देख रहे हो इतने सारे प्रोडक्ट्स यहाँ पे लिस्ट हुए हैं। अभी इन सारे प्रोडक्ट्स को मैं इस पूरी एपीआई को कॉल करूँगा। इसका कॉल करने से पहले सबसे पहले Postman पे चेक करता हूँ वो एपीआई वर्क कर रही है कि नहीं। तो Postman मैं अपना ओपन ओके ओपन करता हूँ। Postman आप लोग जानते होंगे ये एक एपीआई टेस्टिंग एप्लीकेशन है जहाँ पे एपीआई टेस्ट की जाती है कि एपीआई वर्क कर रही है कि नहीं, रिस्पॉन्स दे रही है कि नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट किया और सेव किया। देखो यहाँ यहाँ पे बहुत सिस्टम से देखो दिखेगा, प्रीटीफाई करके दिख रहा है डेटा, ठीक है। आईडी एक है, टाइटल ये है, प्राइस एक सौ नौ डॉलर है, डिस्क्रिप्शन में लिखा है, कैटेगरी किसकी है, इमेज का नेम क्या है। तो सारी चीज़ें यहाँ पे प्रॉपरली दिख रही हैं। ये बहुत अच्छा, बहुत शानदार एप्लीकेशन है अगर आपको एपीआई टेस्ट करना है तो, ठीक है। तो यहाँ पे सारी चीज़ें वर्क कर रही है। और इसके बाद अभी हम यहाँ पर आते हैं सर्विसेज पे। सर्विसेज पे आते हैं तो यहाँ सबसे पहले बेस यूआरएल हम सेट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। बेस यूआरएल सेट करने से पहले मुझे ऐप मॉड्यूल डॉट टी एस पे आना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे हम सर्विस को डायरेक्टली इंटरेक्ट नहीं कर सकते हैं, डायरेक्टली यूआरएल को कॉल नहीं कर सकते। उसके लिए हमें एक मीडिएटर चाहिए जिसका नाम है H T T P client module. तो यहाँ पे हम कॉल करेंगे H T T P client module को। तो यहाँ पे हमने H T T P client module लिखा और यहाँ पे इंपोर्ट भी कराना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे यहाँ पे इंपोर्ट करा ले रहा हूँ करली ब्रैकेट के साथ H T T P client module from, और इसको मैं दे देता हूँ सिंगल कोट के अंदर, यहाँ पे एंगुलर कॉमन्स के अंदर एच टी टी पी नाम का फोल्डर होगा, इसके अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है, लेकिन अभी भी हमें एक सर्विसेज में एच टी टी पी को भी कॉल करना पड़ेगा। यहाँ बेसिकली ये दो तरीके से वर्क करता है। H T T P client module को ऐप मॉड्यूल पर रजिस्टर करना पड़ता है, उसके बाद हम उसके अंदर का हम एच टी टी पी क्लाइंट को यहाँ कॉल कर सकते हैं। तो कंस्ट्रक्टर पे आते हैं, प्राइवेट तरीके से हम एच टी टी पी को हम यहाँ पे इंजेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। एच टी टी पी को इंजेक्ट करने के बाद यहाँ पे H T T P client आ गया है और उसके बाद एक काम करते हैं, यहाँ पे गेट प्रोडक्ट पे क्लिक करते हैं, ठीक है। गेट प्रोडक्ट से हम क्या करेंगे, बेसिकली पूरा प्रोडक्ट रिटर्न करा ले रहे हैं। तो यहाँ पे return this dot H T T P dot get, ठीक है। और गेट के बाद यहाँ पे हम प्रोडक्ट का यू आर एल पास कर देंगे, मतलब जो भी हमने डेटा फेच करना है उसका यू आर एल यहाँ पे हम पास कर देते हैं। तो ये वाला मुझे यू आर एल मिला है, तो इसको मैं कॉपी करके यहाँ पेस्ट करता हूँ और डॉट पाइप के थ्रू हम यहाँ मैपिंग करेंगे, ठीक है। मैप मैप आप लोग को पता होगा, नहीं पता तो जान लीजिए, आर एक्स जे एस की क्लासेज हैं, आर एक्स जे एस के, के अंदर इसकी सारी कोडिंग की गई है, ठीक है। तो यहाँ पे हम रिस्पांस को एनी टाइप का रखते हैं और अब देखो यहाँ पे मैप का एरर दे रहा है ना, तो मैप को इंपोर्ट करना पड़ेगा पहले। आप देखिए मैप पे रेड कलर का बन गया है, अब ये एरर टाइप बताता रहेगा। तो ये है कोड टाइम एरर देखो बता रहा है, तो इसको हम क्विक फिक्स कर देते हैं। मुझे पता है आर एक्स जे एस के अंदर ऑपरेटर्स नाम के फोल्डर के अंदर इसका इसका मेथड डिफाइन है, तो इसको इंपोर्ट कर लेते हैं अपने जहाँ मुझे सर्विसेज में ज़रूरत है, ठीक है। सेव करते हैं, अब देखो एरर दूर हो गया। अब यहाँ पे हम रिटर्न करा लेते हैं, this return dot response, save करते हैं। तो यहाँ पे ये हमने एपीआई सेट किया प्रोडक्ट को फेच करने के लिए, ठीक है। सिंपली प्रोडक्ट को हम यहाँ पे फेच कर रहे हैं और कुछ भी नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, सबसे पहले तो यहाँ अब आते हैं प्रोडक्ट्स के अंदर प्रोडक्ट डॉट टी एस पे, और यहाँ पे एक वेरिएबल बनाते हैं प्रोडक्ट लिस्ट, जिसको मैं एनी टाइप का डिफाइन करता हूँ। और इस पे हम आते हैं और यहाँ पे सबसे पहले एपीआई को हम इंजेक्ट करते हैं। तो एपीआई सर्विसेज को यहाँ पे हमने इंजेक्ट कर लिया सक्सेसफुली। अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे थोड़ा सा हम this dot API service के अंदर जो भी डेटा हमारा रिटर्न हो रहा है उसको यहाँ सब्सक्राइब कर दो। तो यहाँ पे हम गेट प्रोडक्ट को सब्सक्राइब कर रहे हैं और रिस्पॉन्स में जो भी डेटा आ रहा है उसको हम प्रोडक्ट लिस्ट में पुट कर देंगे, ठीक है। This dot product list is equal response हो गया, ठीक है। इससे क्या हुआ कि अब हम हमारे पास जो भी डेटा आ रहा है सर डेटाबेस से, उसको हमने अपने प्रोडक्ट लिस्ट वाले में रख लिया। अब इस प्रोडक्ट लिस्ट से हम यहाँ पे रेंडर करा सकते हैं एचटीएमएल में। तो चलिए इसको, इसका सेक्शन अलग बांटते हैं, एक दूसरा सेक्शन बनाते हैं। Div dot container, div dot row, div dot row and div dot card.
यहाँ पर हम एक डिव कार्ड ले रहे हैं, कार्ड को मतलब कॉलम को तीन भाग में ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक इमेज लगा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हमारा प्रोडक्ट का इमेज दिखेगा, ठीक। उसके बाद यहाँ पे एक एच फाइव ले लेंगे। एच फाइव में हम यहाँ पे जैसे प्राइस दिखा सकते हैं, जो भी आप दिखाना चाहें, टाइटल दिखा सकते हैं। यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन दिखा सकते हैं पी टैग के साथ, कैटेगरी दिखा सकते हैं पी टैग के साथ। और यहाँ पे एक बटन ले लेते हैं और बटन में Add to cart लिखते हैं, ठीक है। बटन का वो प्राइमरी रखेंगे क्लास और यहाँ लिखेंगे Add to cart, मतलब कार्ट में ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें यहाँ पे हम मैनेज कर, कर रहे हैं। और सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ कंटेंट होना चाहिए, डमी कंटेंट। उससे पहले इसको हम एक एनजी कंटेनर में पुट करते हैं। So I am going to write here N G container, और एन जी कंटेनर को अभी मैं कंडीशन बेस्ड करूँगा, एन जी हाइफन कंटेनर, ठीक है। तो इसको राइट वाले को यहाँ से कट करूँगा और यहाँ पेस्ट कर दूँगा जहाँ से हमारा ड्यू फिर लगाया हूँ, ठीक। ये हो गया। और एक काम करते हैं, इसको हम कंडीशन यहाँ पे देते हैं। एक्चुअली हमें पूरे कंटेनर पे भाई चाहिए, पूरे कार्ड पे चाहिए, तो यहाँ एन जी कंटेनर ले रहा हूँ इस वजह से। तो यहाँ पे आइटम नाम का एक वेरिएबल लिया और जो प्रोडक्ट लिस्ट में जो भी डेटा आ रहा है उसको इस आइटम नाम के वेरिएबल के साथ इंटरपोलेट कराएंगे हम, ठीक है। तो ये बहुत ही सिंपल चीज़ मैं कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा टफ नहीं कर रहा हूँ। और हाँ, अगर मेरे बोलने की स्पीड और वीडियो की स्पीड ज़्यादा फास्ट हो तो आप सेटिंग में प्लेबैक स्पीड में जाके थोड़ा सा स्लो कर लीजिए, ठीक है, जिससे कि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। देखो अभी तो आपको कुछ नहीं दिखने वाला क्योंकि आपने इंटरपोलेट तो किया ही नहीं है, तो आपको इंटरपोलेट करना है सबसे पहले, तो तभी दिखेगा डेटा। और उससे पहले आपको ये प्रोडक्ट लिस्ट एक बार मैच कर लेता हूँ, कोई एरर तो नहीं है। यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है, सही है। चलो यहाँ पे सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, करली ब्रैकेट के साथ इंटरपोलेशन करेंगे, आइटम डॉट टाइटल लिखते हैं, ठीक है। तो टाइटल मतलब क्या होता है, प्रोडक्ट का नेम होता है। यहाँ पे देखो टाइटल है, सेकंड प्राइस है, ठीक है। चलो यहाँ पे हम प्राइस दे देते हैं, तो आइटम डॉट प्राइस करेंगे, आइटम डॉट प्राइस, ठीक। और आइटम डॉट डिस्क्रिप्शन कर देते हैं। डिस्क्रिप्शन की स्पेलिंग यहाँ देख लेते हैं या तो कॉपी कर लेते हैं, जो भी आप चाहो वो कर सकते हो। सो यहाँ पे सबसे पहले हम एक काम करते हैं, इसको यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, ठीक। तो मैंने कॉपी करा, यहाँ पेस्ट करा, सेव कर के एक बार चेक कर लेते हैं। थोड़ा देर में लोड हो रहा है, ठीक है, हमारा सारा डेटा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब API कॉल हंड्रेड परसेंट रही है, एपीआई कॉल हो रहा है, डेटा भी रेंडर हो रहा है। अब इसको अपने हिसाब से सेटअप करना है कि कौन सा डेटा कहाँ पे रखना है, ठीक है। तो नेक्स्ट में एक चीज़ और मैंने फील्ड बढ़ा दिया, तो यहाँ पे या तो रेटिंग आप रख सकते हो, या तो कैटेगरी रख सकते हो, या आईडी रख सकते हो, कुछ भी आप रख सकते हो, मतलब आपका मर्जी। तो मैं कैटेगरी रखता हूँ इसको, तो यहाँ पे कैटेगरी बताता रहेगा ना कि कौन सी कैटेगरी का प्रोडक्ट है।
तो एक बार फिर से दिखाता हूँ। देखो category men's clothing, men's clothing, men's clothing, jewellery, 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 electronics, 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 women clothing, women clothing, ठीक है। तो यहाँ पे सारे डेटा हमारे आने लगे। अब अपन क्या करेंगे, इसको सबसे पहले सेट करेंगे। आइटम डॉट इमेज कर देंगे तो हमारा इमेज भी शो होने लगेगा। लेकिन यहाँ एक चीज़ मैं बता दूँ, बहुत उल्टा सीधा डिज़ाइन हो जाएगा क्योंकि हर इमेज की साइज़ सेम नहीं होगी, आपको मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे स्टाइलिंग करते हैं टाइटल पे, इसका वाइट स्पेस पहले वर्ड नो रैप करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे ओवरफ्लो रखते हैं हिडन, और यहाँ पर काम करते हैं हम यहाँ पर टेक्स्ट ओवरफ्लो करते हैं एलिप्सिस, ठीक है। और टेक्स्ट नहीं, हाँ ठीक है, hundred C H, hundred character करते हैं, सही है, सी एच, ठीक है। चलो इतना हमारा सही हो चुका। अब यहाँ पे टाइटल क्या होगा, टाइटल अगर ज़्यादा बड़ा होगा तो डॉट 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 कर देगा। देखो पहला वाला, दूसरा वाला, पहले दूसरा वाला में बहुत बड़ा टाइटल था तो देखो डॉट डॉट कर दिया। दूसरा ती, तीसरा चौथा नॉर्मल था तो पूरा दिख रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ अभी हमारी सेट हुई। इमेज देखो छोटी बड़ी आ रही है, इमेज को भी सेट करना है, तो इन सारी चीज़ों को सेट करना है अपने को। तो चलिए सबसे पहले इसकी सेटिंग देख लेते हैं कैसे सेट करना है हमें। तो एक काम करते हैं, इसको सबसे पहले तो यहाँ से पूरा कॉपी करते हैं, इसी को डिस्क्रिप्शन पे भी पेस्ट करेंगे हम लोग। इसको यहाँ से मैंने किया कट और आया अपने सी एस एस पे, और यहाँ पर हम आइटम डेटा नाम से एक वेरिएबल क्लास बनाएंगे और सिर्फ इसको पेस्ट कर देंगे, इसको कॉल कर लेंगे जहाँ हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो इस तरीके से भी हम कर सकते हैं। तो अब इस आइटम डेटा को हम कॉल कर लेंगे जहाँ हमें ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे हमने इसको क्लास दिया और आइटम डेटा पास कर दिया। इसी तरीके से हमें सेम चीज़ को एक काम करते हैं, प्राइस है, ये कैटेगरी है, ये डिस्क्रिप्शन, ठीक है। डिस्क्रिप्शन को नीचे रखते हैं इसके और सेम चीज़ को यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, सेव कर देते हैं, ठीक है। और इसको प्राइस को मैं स्ट्रॉन्ग दे देता हूँ क्योंकि ये थोड़ा सा मतलब बोल्ड दिखे, मोटा सा दिखे, ठीक है। तो प्राइस को डॉलर के बिहाफ पे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। आपको रुपीज़ में रखना है तो रुपीज़ का सिंबल लगा देना।
तो यहाँ पर ऑलमोस्ट सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं, देख लो, title, description, price and category, ठीक है। अब इसको हमें इमेज अकेले को सेट करना है। इमेज सेट कर दूंगा तो बाकी चीज़ सारी सेट हो जाएंगी। तो यहाँ पे आता हूँ कार्ड, सबसे पहले कार्ड को सेट करना है। कार्ड का विड्थ यहाँ पे मैं दे देता हूँ 200 पिक्सल, हाइट भी 200 पिक्सल, मार्जिन बॉटम पे दे देता हूँ मैं 15 पिक्सल, ट्रांजिशन में देना 0.3 सेकेंड एज इन आउट कर देता हूँ। और कार्ड इमेज पे का होवर जब हो तो उस पर क्या दिखना चाहिए, हमारा जूम इन ट्रांस ट्रांजिशन या ट्रांसफॉर्म कर देता हूँ। क्या एक सेकंड सोचने दो इसको क्या करना है। ठीक है, सबसे पहले ट्रांजिशन करता हूँ और 0.3 सेकेंड एज इन आउट करता हूँ। उसके बाद इसको मैं ट्रांसफॉर्म कर देता हूँ। ट्रांसफॉर्म हम स्केल के फॉर्म में करेंगे, ठीक है। स्केल के फॉर्म में करने से हम डिग्री वाइज सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे 1.1, अब देखो एकदम सही लग रहा, सही क्या गंदा लग रहा है, एकदम घटिया लग रहा है, ठीक है। इसको चलो सेट करते हैं। ये कहाँ से गड़बड़ी है, आई थिंक कुछ तो गड़बड़ी है, मैंने किया है कहाँ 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 किया, कार्ड कार्ड कार्ड, ये रहा कार्ड, सही है, कार्ड इमेज सही है, वन सेकेंड, कार्ड इमेज, ओके। यहाँ पे कार्ड इमेज होना चाहिए था और कार्ड मैं अलग से बनाऊंगा, ठीक है। तो कार्ड को अलग से करूँगा मैनिपुलेट। तो यहाँ पे कुछ हम पैडिंग देंगे 20 पिक्सल, मार्जिन 50 पिक्सल। सेव करते हैं, सेव करके एक बार रन करा के चेक करते हैं कि कैसा दिख रहा है। अब हमारा कंटेंट सही दिख रहा है, बट प्रॉब्लम ये है कि दो दो कंटेंट दिख रहा है, इसका मतलब मार्जिन में कुछ इशू है। तो चलो इंस्पेक्ट करके मार्जिन देखते हैं क्या इशू है मार्जिन में। तो कहाँ गया मार्जिन, अब तो पैडिंग रहा, पैडिंग तो हमारा एकदम सही है, पैडिंग कहीं जाना ही नहीं चाहिए। तो हम पैडिंग सही रखते हैं, मार्जिन देख लेते हैं। मार्जिन को थोड़ा सा हम एक काम करते हैं, टन जीरो करने पे चारों डेटा आ रहे हैं, नहीं तो नहीं आ रहे हैं। तो एक काम करते हैं जीरो ही रख दें, ज़्यादा सही है। पैडिंग तो हमारा एकदम सही है।
तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, पैडिंग अभी मान लो जीरो पिक्सल रखते हैं, आपको दिखाते हैं एक नया तरीके से दिखाते हैं। पैडिंग जीरो पिक्सल रखते हैं पे देखो आपको यहाँ पे पूरा कंजेस्टेड सब दिख रहा है, लेकिन वेल मैनेज दिख रहा है एकदम सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। ये भी अच्छा लग रहा है, ऐसा नहीं है कि बेकार लग रहा है, लेकिन आप इसको थ्री थ्री कंटेंट भी रख सकते हो। तो मैं इसको थ्री ही अभी रखूँगा आगे, आपको फ़िलहाल दिखाना था कि कैसे सेटिंग करते हैं, कैसे डिज़ाइन पे सेट करते हैं, ठीक है। तो ये अभी हमारा सेट हो चुका है, ऑलमोस्ट डन है। <clears throat> अब यहाँ पे एक काम करेंगे हम, आ, यहाँ पे हम फिफ्टी ही रखेंगे, फोर्टी कर देते हैं, जिससे कि हमारा थ्री कंटेंट दिखे प्रॉपरली, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे मैंने इसको फोर्टी दे दिया, सेव कर दिया। सेव करने के बाद एक बार रिलोड किया। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कार्ड थोड़ा देर में लोड हो रहा है, एक्चुअली एपीआई का इशू है। हम्म, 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 ठीक है, लोड हो गया, ठीक है। तो थ्री थ्री कंटेंट दिख रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि हमें प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये हमारा प्रोडक्ट वाला भी सेक्शन ऑलमोस्ट डन हो चुका है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं बचे, बहुत थोड़ा सा माइनर चीज़ें हैं। अगर अब हम ऐड टू कार्ट पे वर्क करना शुरू कर दें तो ज़्यादा सही है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें डन हो चुकी है, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक काम थोड़ा सा बचा है, राउटर आउटलेट वाला जो बोल रहे थे बार बार हमको सिलेक्टर को कॉपी करके उसके नीचे उसके नीचे पेस्ट करना पड़ रहा है ना, तो थोड़ा सा उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ थोड़ा सा राउटिंग पे देखना ज़रूरी है। तो राउटिंग में हम इस करली ब्रैकेट के अंदर आते हैं और यहाँ पे आपको पाथ सेट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पाथ देते हैं ब्लैंक, रिडायरेक्ट टू में कर देते हैं हम प्रोडक्ट्स पे, और यहाँ पर पाथ मैच दे देते हैं, पाथ मैच फुल कर देते हैं, ठीक है। जैसे कि ब्लैंक कोई डाले तो बाय डिफ़ॉल्ट इसको रिडायरेक्ट कहाँ करें, प्रोडक्ट्स पे रिडायरेक्ट करें। सेव करते हैं और यहाँ पे हम कॉमा लगाते हैं। इसी तरीके से अगेन देते हैं पाथ कोलन, और यहाँ पे प्रोडक्ट्स बाय डिफ़ॉल्ट देते हैं, और यहाँ कंपोनेंट नेम देते हैं प्रोडक्ट्स कंपोनेंट, प्रोडक्ट्स कंपोनेंट, ठीक है। जैसे लिख के एंटर करोगे ऊपर ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाएगा। इसी तरीके से कार्ट को भी कर देते हैं। तो सिंपली से पाथ में यहाँ देते हैं कार्ट और कंपोनेंट में नेम देंगे कार्ट कंपोनेंट, ठीक है, कार्ट कंपोनेंट। ओके, नाउ इसको सेव कर देते हैं।
अभी हमारा जहाँ पर हमने app component dot H T M L पे इसको लिखा है, ऐप प्रोडक्ट को इसको रिमूव करेंगे। रिमूव क्या करेंगे, कमेंट आउट कर देते हैं इसको, ठीक है। तो इसको यहाँ सेलेक्ट करके कमेंट कर दिया और यहाँ पर हमने सिंपली क्या करना है, राउटर आउटलेट डाल देना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली वर्क करने लगेगा, ठीक है। तो राउटर आउटलेट आउटलेट लिख के जैसे सेव किया, देखो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ। अभी प्रोडक्ट लोड हो रहा है, परेशान ना हो, लोड हो जाएगा। देखो प्रोडक्ट हमारा लोड हो चुका है और यहाँ पर प्रोडक्ट हमारे प्रॉपरली वर्क कर रहे हैं, ठीक है। यूआरएल भी आप देख सकते हैं प्रोडक्ट, अगर प्रोडक्ट की जगह कार्ट लिखोगे तो कार्ट वाला हमारा वर्क करेगा, ठीक है। हमें बार बार उसको पेस्ट नहीं करना पड़ता था, अभी तक बार बार पेस्ट करना पड़ता था कि सिलेक्ट करो, अब सिलेक्टर हमें पेस्ट नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। आप जो लिखोगे वही वाला कंपोनेंट यहाँ पे लोड हो जाएगा। फूटर लिखोगे तो फूटर भी लोड हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। तो इतना हो गया डन। अब हम वर्क करेंगे कार्ट पे। तो चलिए कार्ट पे वर्क करना शुरू करते हैं। सबसे पहले तो cart component dot H T M L पे आके यहाँ पे सबसे पहले एक कंटेनर लेते हैं। कंटेनर के अंदर फिर से डिव क्लास लेते हैं और क्लास इसका कार्ड लेते हैं और फिर से एक डिव ले, डिव क्या लेते हैं, एक एच एच फोर लें कि एच फाइव ले लें, चलो एच फोर लेते हैं। क्लास इसका रखेंगे कार्ड, कार्ड, ठीक है, कार्ड टाइटल। अब इन सारी चीज़ों को भी हम डिज़ाइन करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा सिंपली माई कार्ट और उसके बाद फिर से एक डिव लूँगा और डिव का क्लास सेंटर डालूँगा और यहाँ पे कुछ जैसे your cart is empty, shop now, इन सारी चीज़ों को जैसे हमें दिखाना हो तो उससे पहले एक इमेज लगाते हैं I M G tag. I M G tag लिखने के बाद एक काम कर देते हैं, यहाँ पर हम एच फोर लेते हैं, एच फाइव ही लिखते हैं, एच फोर रहने देते हैं। Your cart is empty. उसके बाद यहाँ पे एक एच सिक्स लेते हैं और यहाँ पे लिखते हैं add item to it now, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे एक बटन लेंगे, बटन के क्लास प्राइमरी रखेंगे, उसे उसमें वैल्यू डालेंगे शॉप नाउ का। ठीक है, तो इतनी सारी चीज़ें सेट हो चुकी हैं। इसको थोड़ा सा भी मुझे डिज़ाइन करना पड़ेगा, बिना डिज़ाइन किए अच्छा नहीं लगेगा। देखो अभी ऐसा दिख रहा है, ये एक, एक कार्ड बना है, कार्ड के अंदर और कार्ड के बाहर ये सब लिखा है। ठीक है, मैं चाहता हूँ कार्ड के अंदर रहे, वेल मैनेज रहे, जैसे फ्लिपकार्ट वगैरह में अगर आप कोई shopping cart में कार्ड अपना एम्प्टी करते हो जैसे दिखता है वैसे ही लुक एंड फील आना चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, थोड़ा सा डिज़ाइनिंग करना पड़ेगा सी एस एस में और इन सारी चीज़ों को सेटिंग करना पड़ेगा, मतलब सी एस एस के थ्रू। ठीक है, तो सी एस एस पे आते हैं, यहाँ पे कार्ड को हमने डिज़ाइन दे दिया सिक्सटी वर्टिकल हाइट और हाइट दे दिया ट्वेंटी फाइव पिक्सल, पैडिंग दिया ट्वेंटी फाइव पिक्सल, सेंटर को भी मैं टॉप फिफ्टी दे दे रहा हूँ और लेफ़्ट में दे दे रहा हूँ, यहाँ पर मैं इसको फिफ्टी इसको भी दे दे रहा हूँ क्योंकि सेंटर पे रहना है ना, तो टॉप और लेफ़्ट सेट कर देता हूँ। यहाँ ट्रांसफॉर्म सेट कर देता हूँ, ट्रांसफॉर्म को ट्रा, ट्रांसलेट कर देता हूँ minus forty five degree percent and again minus forty five percent. आप बेटर रिस्पॉन्स के लिए फिफ्टी परसेंट भी कर सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा। एंड द टेक्स्ट लाइन यहाँ सेंटर कर देता हूँ, पोजीशन एब्सोल्यूट करता हूँ और अभी देख देख लो, अभी हमारा सारा चीज़ सेंटर आ चुका है और काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन यहाँ पे एक इमेज की कमी लग रही है। तो योर कार्ट इज़ एम्प्टी के ऊपर हम एक यहाँ पे एक इमेज अभी लगाएंगे, बट एक सेकेंड इसको थोड़ा सा और हम देख लेते हैं, अगर और कुछ हो सकता है तो ठीक है। तो यहाँ पे हम पहले कार्ड पे आते हैं, यहाँ पे एक इमेज पेस्ट करते हैं, फ्लिक्स कार्ड से इसको भी लिया है। तो देखो इमेज इतना गंदा से दिख रहा है, मजाक हो गया। चलो इमेज को थोड़ा सा सेट करते हैं। तो इमेज हमारा कहाँ है, सेंटर क्लास के अंदर है ना, तो यहाँ पे सबसे पहले डॉट सेंटर लिखेंगे, स्पेस इमेज रखेंगे। अब इमेज को हमें सेट करना है, इमेज टैग को, तो यहाँ पे सबसे पहले इसकी हाइट एंड विड्थ सेट कर देते हैं। ठीक है, कलर सेट कर देते हैं, पोजीशन सेट कर देते हैं, तो अपने आप बाकी सारी चीज़ सेट हो जाएगी। तो कलर इनहेरिट रखते हैं, यहाँ पे हम बॉर्डर दे देते हैं वन पिक नॉन नॉन कर देते हैं, वन पिक्सल रखेंगे तो दिखेगा। ठीक है, आउटलाइन भी हम नहीं रखते हैं। विड्थ यहाँ पे हम सेट कर देते हैं वन सिक्सटी पिक्सल, ऑटोमेटिकली उसकी हाइट एडजस्ट हो जाएगी ना, तो अब अच्छा लगने लगेगा। हाइट भी दे देते हैं सिक्सटी फाइव अप्रॉक्सीमेटली दे देते हैं, सेवेंटी फाइव देते हैं। ठीक है, तो ये सेवेंटी फाइव पिक्सल हो गया। उसके बाद टेक्स्ट दे देते हैं, टेक्स्ट डेकोरेशन नन कर देते हैं।
मार्जिन हम ट्वेंटी पिक्सल दे देते हैं और ज़ीरो पिक्सल कर देते हैं। सेव करके चेक करते हैं। वाह, लुकिंग कूल, बहुत अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल सेम टू सेम फ्लिपकार्ट वाली फीलिंग आ रही है। अगर आप फ्लिपकार्ट में शॉपिंग किए होंगे तो आपको भी लग रहा होगा कि हाँ बिल्कुल ऐसा कि ऐसा ही दिखता है, ठीक है। वैसे प्रोडक्ट भी लिस्ट हो रहा है, वैसे ही कार्ट का बटन भी है फ्लिपकार्ट, वैसे कैटेगरी भी मैंने रख दिया है। तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मिनी फ्लिपकार्ट लाइट वर्क कर रहे हो, ठीक है, फ्लिपकार्ट लाइट पे काम कर रहे हो। तो ये सारा चीज़ है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो चलो आगे देखते हैं, अब इन सारी चीज़ों पे थोड़ा सा वर्क करते हैं, थोड़ा फिनिशिंग लाते हैं। तो यहाँ पे जो हमने एच फोर रखा है, काम करते हैं, इसको हटाते हैं। ये तो हो गया हमारा कार्ट का, ठीक है। जब हमारा कार्ट इम्प्टी रहेगा तो इसको एक एनजी कंटेनर में हम पुट कर देते हैं। इसको इनिशियली फॉल्स रखते हैं, ठीक है। अभी इसमें कंडीशन हम लगाएंगे फाइनल में। एक और एनजी कंटेनर बनाते हैं, एन जी आई हाइफन कंटेनर, ठीक है। अब इसके अंदर हम इसको भी कंडीशन दे देते हैं, इसको ट्रू दे देते हैं by default. Div card hyphen table, ठीक है। इन अब यहाँ पे सिंपली टेबल बनाना है, टेबल में वही चीज़ T head, T body, T R, T D. तो आप डायरेक्टली इसको देखो, आ, बहुत बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने टेबल लिया, table class, table, table response लिया, टी हेड लिया, टी हेड के अंदर जानते हो टी आर लूँगा, टी आर के अंदर टी एच लूँगा, ठीक है। टेबल हेडिंग है तो, तो इसमें वही चीज़ सारी लगेंगी, जैसे सीरियल नंबर हो गया, प्रोडक्ट टाइटल हो गया, product description, product price, product category, इन सारी चीज़ को लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसको कॉपी पेस्ट करके मैं चेंज कर लेता हूँ।
सारे के नेम चेंज कर दूंगा मैं, जो जो चीज़ें हैं जैसे product name, product image, product description, price, quantity, quality, तो वो सारी चीज़ें मैं यहाँ पे पुट कर दे रहा हूँ। और उसके बाद एक लास्ट बनेगा एक्शन नाम का, ठीक है। देखो यहाँ पे एक्शन मैंने बना दिया। अब एक काम करते हैं अपन, टी हेड के बाद टी बॉडी बनेगा, टी बॉडी में टी, टी बॉडी के अंदर भी टी आर होगा एंड टी डी होगा, ठीक है। तो देखो टी बॉडी लिया, इसके बाद टी आर लूँगा, अब इसके अंदर टी डी लूँगा और टी डी के अंदर सेम डमी डेटा इसी के बिहाफ पे कुछ भी डाल दूँगा, ठीक है। मैं एक बार आपको दिखाना है कि कैसा दिखता है हमारा टेबल। यहाँ पे सारी वैल्यू मैं पुट कर दे रहा हूँ और ठीक है, यहाँ पे एक्शन पे यहाँ पे बटन होगा, ठीक है। यहाँ पे हम बटन बनाएंगे और बटन के साथ वर्क करेंगे। तो बटन डिलीट का बनाएंगे फ़िलहाल तो, और डिलीट बटन अभी आपको डिलीट लिख के भी दिखा देता हूँ और आइकन भी लगा के दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। प्रॉब्लम बिल्कुल हो तो वीडियो पॉज करो, रोको और एक बार कॉपी पेन उठाओ, नोट करो, आफ्टर that आप वो करो, ठीक है। देखो यहाँ पे हमारा टेबल बहुत शानदार दिख रहा है, बट इसको थोड़ा सा कस्टमाइज़ करेंगे, थोड़ा सेंट्रलाइज करेंगे, ठीक है। इतना बड़ा सा नहीं दिखता। तो अब हमारा कार्ड मेथड पे वर्क होगा, ठीक है। अभी तक तो हमारा डिज़ाइनिंग में हुआ थोड़ा सा, लेकिन डिज़ाइनिंग अभी और दिखा देते हैं थोड़ा सा करके। उसके बाद कार्ड प्रोडक्ट पे होगा, कार्ड कैसे कार्ड का प्रोडक्ट करते हैं, ठीक है। <clears throat> ये ऑलमोस्ट हमारा सारी चीज़ें डन हो चुकी हैं। अब सबसे पहले कार्ड टेबल को चलो डिज़ाइन करते हैं सी एस एस के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे हम कार्ड टेबल को <clears throat> डिज़ाइन करने वाले हैं और यहाँ पे सबसे पहले तो हम देते हैं डिस्प्ले, डिस्प्ले हम देते हैं फ्लेक्स टाइप का, ठीक है। और दूसरी चीज़ <clears throat> मिनिमम विड्थ हमने नन रखा है, पोजीशन हमने रिलेटिव रखा है और वर्ड रैप को ब्रेक वर्ड रख देता हूँ, ठीक है, या तो ब्रेक वर्ड ही रख देता हूँ, सही है, ज़्यादा सोचना नहीं इस पर, ब्रेक वर्ड रखने से सही रहेगा। जितना बड़ा हमारा कॉलम रहेगा उसके भी आप ही वर्क होगा, ठीक है। एंड द नेक्स्ट यहाँ पे हम रखेंगे बैकग्राउंड कलर। बैकग्राउंड कलर हम कुछ भी रख सकते हैं, आप जो भी रखना चाहो, ठीक है। तो मैं वाइट रखता हूँ और यहाँ पे बॉर्डर रेडियस भी हम सेट कर सकते हैं, लेकिन बॉर्डर फ़िलहाल दे देंगे one pixel solid black. Border radius three pixel दे देता हूँ। देखो, अरे यार ये कैसे दिख रहा है, इसका तो सेंटर में होना चाहिए, लेफ्ट साइड भाग गया। ट्वेंटी फाइव आर ई एम रख देते हैं इसको पहले बॉर्डर को, पिक्सल नहीं भाई आर ई एम। चलो इसको मैं अभी देख लेता हूँ इसमें क्या इशू है, इसको सेंटर पे कर दूंगा। उससे पहले मैं थोड़ा सा और डिज़ाइन कर देता हूँ कार्ड सेंटर वाले चीज़ को, ठीक है। सेंटर का जो बटन हैगा हमारा उसको भी देख लेता हूँ थोड़ा सा। मार्जिन टॉप को हम यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पिक्सल रखें, इंपॉर्टेंट दिए, और इसको फॉन्ट साइज पे फिफ्टीन पिक्सल, इसको भी इम्पोर्टेंट रख दिए हैं। आपके दिमाग में आ रहा होगा इंपॉर्टेंट क्यों रख रहा हूँ, तो मैं आपको बता दूँ बूटस्ट्रैप की क्लास बी टी एन है। अगर आप उसको अपने हिसाब से मैनिपुलेट करना चाहते हैं तो आपको इंपॉर्टेंट कीवर्ड के साथ ही यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। पैडिंग हंड्रेड एंड सेवेंटी पिक्सल यहाँ रख देता हूँ। बॉर्डर रेडियस दे दिया, अभी भी नहीं आया यार। <laughs> हम्म, क्या चीज़ मिस कर रहा हूँ इसमें, देखने दो पहले। अच्छा, यहाँ पे मैंने फ्लेक्स डायरेक्शन को कॉलम वाइज नहीं सेट किया, अब देखो आ जाएगा सेंटर पे, ठीक है। अब पूरा फुल आ गया ना। अब इसको क्या करूँगा, इसको मैं पूरा का पूरा उठा के मैं कंटेनर में रख दूँगा। तो इसको यहाँ से कट करूँगा, डिव डॉट कंटेनर लूँगा और कंटेनर के अंदर पेस्ट करूँगा, सेव करूँगा। अब देखो एकदम शानदार दिखेगा। ये देखो अभी जो मैंने डिज़ाइन किया वो डिज़ाइन का वर्क अब दिख रहा है मुझे, ठीक है। तो ये ऑलमोस्ट इतनी सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब एक काम करते हैं, एक सर्विसेज और बना देते हैं, N G G space S space services name and slash services, ठीक है। तो सर्विसेज नाम का फोल्डर ऑलरेडी बनाते हैं, हम सर्विसेज टाइप करते हैं, स्लैश कार्ट सर्विस नाम से, कार्ट एपीआई नाम से बना देते हैं।
सर्विस, ठीक है। तो यहाँ पे भी जैसे ऐसे है, यहाँ पे दो फाइल और ऐड हो जाएगी, cart A P I dot service dot T S, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे आ गई है। तो अब हम अपन इस पे वर्क करेंगे। इस पे क्या करेंगे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे हम गेटर सेटर यूज़ करने वाले हैं। गेट करेंगे, फिर सेट करेंगे और रिमूव करेंगे और ऐड करेंगे, ठीक है। इन रिमूव ऑल भी करेंगे। तो इन सारे मेथड को यूज़ करने वाले हैं। आप लोग यहाँ से बहुत ध्यान से देखना, नहीं तो नहीं समझ में आने वाला, ठीक है। तो यहाँ पे एच टी टी पी को हमने फिर से कॉल कर लिया है, कहने का मतलब इंजेक्ट करा लिया है अपने प्रोजेक्ट में। अब यहाँ पे सबसे पहले तो हम एक वेरिएबल बनाते हैं कार्ट डेटा लिस्ट नाम से, जिसको मैं एनी टाइप का रखूँगा और उसको initially as a array define कर दूँगा, ठीक है। एक और मैं यहाँ पे देता हूँ प्रोडक्ट लिस्ट नाम से, और उसको मैं न्यू बिहेवियर सब्जेक्ट के बिहाफ में यूज़ करूँगा, ठीक है। न्यू बिहेवियर सब्जेक्ट में आपको बताना पड़ेगा किस टाइप का डेटा है, तो मैं इसको एनी टाइप का बताऊँगा। देखो जैसे न्यू बिहेवियर सब्जेक्ट ब्रैकेट में अननोन लिखा है ना, तो ऐसे वहाँ पे यहाँ पे मुझे बताना पड़ेगा कि ये एनी टाइप का है, ठीक है। तो एंगुलर ब्रैकेट में यहाँ पे एनी लिखेंगे हम, और उसके बाद यहाँ पे पैरेंथेसिस के अंदर स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करके इसको हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अब सेट गेट प्रोडक्ट डेटा एक मेथड बनाते हैं, ठीक है, जिससे कि यहाँ प्रोडक्ट को हम गेट करने वाले हैं। This dot product list dot as observable यहाँ पे यूज कर ले रहे हैं हम। इसी तरीके से यहाँ पे सेट प्रोडक्ट का भी मैं बनाने वाला हूँ। थोड़ा सा मेथड चेंज होगा, सिंटैक्स चेंज होगा, ध्यान से देखना। सेट प्रोडक्ट में मुझे बताना पड़ेगा कि किस टाइप का डेटा, कि डेटा टाइप क्या है। तो यहाँ पे मैं this dot cart list dot push करूँगा, और पुश क्या करूँगा, हमने जो एलिमेंट को हमने क्लिक किया है उस एलिमेंट को हमें पुश करना है, ठीक है। तो उसी के बिहाफ पे ये ऐड होगा हमारा। तो यहाँ पे हमने दिखाना है product this dot product list dot next, अगेन यहाँ पे हम ऐड टू कार्ट इसी तरीके से बनाएंगे। बहुत बेसिक, बहुत बेसिक बेसिक, अ, मतलब मेथड बना रहा हूँ मैं, इतना ज़्यादा इजी मतलब मुझे नहीं लगता कि और कोई बता पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे this, uh, dot cart data dot list को पुश करूँगा फिर से प्रोडक्ट में, और यहाँ पर this dot product list dot next this dot, यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपने, अ, कार्ट डेटा लिस्ट को ऐड करेंगे, ठीक है। दिस डॉट गेट टोटल भी कर देता हूँ, ग्रैंड टोटल जैसे होता है ना, गेट टोटल अमाउंट हमारे पास जो भी रहेगा तो उसको पता चल जाएगा। तो यहाँ पे ये नहीं है तो इसका मेथड मैं बना देता हूँ। तो ये मैंने गेट टोटल अमाउंट यहाँ करा, और गेट टोटल अमाउंट में भी हम यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं ग्रैंड टोटल नाम से। इनिशियली उसको जीरो रखते हैं, लेकिन जितनी बार उसको मैं उसमें पुश होता जाएगा data, this dot cart data dot map करूँगा और वैसे ही ये बाय डिफ़ॉल्ट बढ़ता जाएगा, ठीक है। जैसे जो हमारा बैज है तीन लिखा है वो चार हो जाएगा। तो यहाँ पे एक एज ए ले रहा हूँ एनी टाइप का, अभी ए को ही इंक्रीज़ करवाऊँगा हर जगह अमाउंट में। तो ग्रैंड टोटल प्लस इक्वल, उसके बाद ग्रैंड टोटल को plus one is equal A dot total कर देता हूँ, ठीक है, टोटल। अब यहाँ पे हमारा क्या होगा, ग्रैंड टोटल भी ये ऐड कर लेगा। इसी तरीके से अब मुझे रिमूव करना है प्रोडक्ट को, रिमूव ऑल करना है, ठीक है। तो देखते चलो इसी टाइम पे तुरंत मैं बना देता हूँ। तो सबसे पहले रिमूव, रिमूव कार्ड डेटा करता हूँ, जो वन बाई वन करेगा, ठीक है। रिमूव डेटा में प्रोडक्ट एनी टाइप का होगा, और आप लोग जानते हो यहाँ पे भी मैपिंग करना पड़ेगा हमको। मैप में क्या करना पड़ेगा, स्प्लाइस करना पड़ेगा डेटा को। तो आप जानते हो ए में एनी टाइप का डेटा रहेगा, तो उसके बाद दिस डॉट कहाँ गया, कॉमा इंडेक्स्ड एनी टाइप करेगा, ठीक है।
एक काम कर लेते हैं, सब पे कमेंट में देने के बाद एक, एक काम कर लेता हूँ, यहाँ पे add to remove to remove all भी कर देता हूँ इसी टाइम पे, क्योंकि क्या होता है ना कि आ, मतलब हमारा गेट प्रोडक्ट बन गया, सेट प्रोडक्ट बन गया, Add to cart बन गया, गेट टोटल अमाउंट बन गया, सारे मेथड बन गए, बस रिमूव ऑल नहीं है, तो रिमूव ऑल भी इसी टाइम पे कर ही देता हूँ मैं। ठीक है, तो अब मैं अपने कंपोनेंट इस जगह पे आता हूँ, यहाँ से सबसे पहले तो Add to cart करता हूँ। यहाँ पे Add to cart पे आने के बाद यहाँ पे सबसे पहले Add to cart ये मेथड जब हम फायर करेंगे अपने प्रोडक्ट वाले पे से, तो ये क्या होना चाहिए, हमारा कार्ट ऐड हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे उससे पहले मुझे सर्विसेज चाहिए, तो कार्ट वाली सर्विस को हम यहाँ पे इंजेक्ट कराते हैं प्राइवेट में, प्राइवेट के थ्रू कार्ट एपीआई सर्विसेज को यहाँ पे इंजेक्ट करा लिया। ठीक है, कुछ एरर है, एरर क्या है, कॉमे का एरर है। ठीक है, कॉमा नहीं लगाया हूँ मैं सर्विसेज के बाद, तो इसको मैं कॉमा दे देता हूँ। ठीक है, नाउ हाँ पर्टिकुलर एक एक प्रोडक्ट के लिए फॉर ईच यहाँ पे लगा रहा हूँ मैं। ठीक है, ए, मतलब एक एक वेल एक एक प्रोडक्ट को मैं देखूँगा, यहाँ पे मैप करना पड़ेगा, तो इस वजह से फॉर ईच लूप लगा रहा हूँ, जिससे कि एक एक प्रोडक्ट हमारा लिस्ट हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम ए को एनी टाइप का रखते हैं और उसके बाद इसको हम कॉल बैक करते हैं। Object dot assign a comma curly bracket के अंदर अब हम एक क्वांटिटी कोलन वन।
यहाँ पे हम टोटल भी ले लेते हैं, ठीक है, साथ में total colon A dot price save कर लेते हैं। अब Add to cart, यहाँ पे सिंपली हम आइटम के बिहाफ पे वहाँ पे वेरिएबल लिए थे ना, product list let of any item, तो उसी के बिहाफ पे यहाँ पे वर्क करेंगे। चलो सबसे पहले यहाँ पे आते हैं और ये Add to cart पे क्लिक मेथड, क्लिक इवेंट के थ्रू यहाँ पे हम कॉल कराते हैं। तो मैंने यहाँ पे क्लिक लिखा, अब यहाँ पे वो मेथड को कॉल कर लूँगा और मेथड के अंदर हम एज आर्गूमेंट आइटम रखेंगे। ये मैंने जो आइटम रखा था, ठीक है, तो उसके यहाँ पेस्ट कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद एक बार चेक कर लेता हूँ कि क्या है। एक बार फिर से आता हूँ टी एस फाइल पे अपने। हम्म, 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 हम्म। ये रहा कार्ट एपीआई सर्विस, ठीक है, कंसोल डॉट लॉग। और यहाँ पे एक्चुअली दिखना चाहिए ना, जब जितनी बार Add to cart करूँ कि हमारा हाँ कार्ट का डेटा दिख रहा है, तो हमारा कार्ट डेटा लिस्ट में सारा कार्ट है, तो इसको add to cart data list को पूरा कंसोल करा, करा ले रहा हूँ। जितनी बार Add to cart पे क्लिक करूँगा तो कंसोल होता रहे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अब इंस्पेक्ट पे आता हूँ, कंसोल पे आता हूँ, कंसोल पैनल पे, ठीक है। कंसोल बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ब्लैंक है। जैसे ही Add to cart पे, जैसे अभी देखो क्लियर है, ठीक है। जैसे Add to cart पे क्लिक कर रहा हूँ, हम्म, नहीं हो रहा, वन सेकेंड, क्लिक करा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। ओके, आई थिंक कुछ इशू है। चलो चलो देखते हैं क्या इशू है। <laughs> यहाँ पे मैं तो रिटर्न कराए, कुछ भी नहीं कराया, तो कहाँ से वर्क करेगा। This dot cart A P I dot add to cart, ठीक है। यहाँ पे मैं आइटम दूंगा, सेव कर दूंगा, अभी ये हमारा वर्क करेगा, ठीक है। अब देखो जैसे ही यहाँ पे देखो, देखो नेटवर्क पे दिखाने लगा, सही कंसोल पे आया। अब जैसे ही Add to cart करूँगा, देखो मैंने किया Add to cart, देखो ये देखो ऑब्जेक्ट पूरा आ रहा है। ऑब्जेक्ट में सारा का सारा डेटा हमारा प्रॉपरली दिख रहा है कि क्या क्या डेटा है इसके अंदर। जितनी बार मैं Add to cart करूँगा उतनी बार डेटा हमारा ऐड होता जाएगा।
मतलब ये हमारा वर्क करने लगा। अब हम वर्क करते हैं बैच पे, ठीक है, कि हमारा इस बैच पे डेटा हमारा वन बाई वन बढ़ता रहे, जितनी बार Add to cart करूँ उतनी बार हमारा डेटा बढ़ता रहे। बैच की संख्या जैसे अभी थ्री है, फोर हो, फाइव हो, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपली प्राइवेट एपीआई को हम कॉल करते हैं, कार्ट एपीआई को, और उसके बाद हेडर्स के अंदर अब आप फिर से आते हैं। एक टोटल नंबर को पहले इनिशियली ज़ीरो रखूँगा, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट ये हमारा पे ज़ीरो दिखना चाहिए, तो एक दिखा नहीं, एक भी नहीं दिखाऊंगा मैं। टोटल आइटम नंबर, ठीक है, नंबर टाइप का रखता हूँ इसको, इज इक्वल ज़ीरो कर देता हूँ। This dot cart API dot get product, और यहाँ पर सब्सक्राइब कर लेना है मुझे डेटा को। Total number is equal response दे देता हूँ, रिस्पॉन्स में लेंथ रखता हूँ, ठीक है। एटलीस्ट पता चलना चाहिए ना लेंथ किस कितनी है, वन बार क्लिक किया, टू बार क्लिक किया, ठीक है। और अब इसको यहाँ पे जहाँ पे तीन है इसको मैं इंटरपोलेट कराऊंगा। अ, सबसे पहले राउटर लिंक देता हूँ इस बटन को कि कार्ट पे राउट हो जाए, और दूसरी चीज़ इसको मैं यहाँ पे इंटरपोलेट कराने वाला हूँ, किस नाम से है, टोटल नंबर नाम से ना, तो इसको डायरेक्ट इंटरपोलेट करा देता हूँ। पेस्ट, सेव किया और रन किया और देखता हूँ क्या आउटपुट आ रहा है, ठीक है। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा ज़ीरो है, और जैसे यहाँ मैं, मैं देखो क्लिक करने वाला हूँ, ठीक है, अभी देखो ज़ीरो है, पूरा ज़ीरो ज़ीरो दिख रहा है। Add to cart किया वहाँ पे एक हो गया, Add to cart किया वहाँ दो हो गया, Add to cart किया यहाँ तीन हो गया, ठीक है। अब क्लिक किया तो तीन यहाँ पे मुझे कार्ट पे राउट पे देखो रिडायरेक्ट कर दे रहा है, लेकिन अभी यहाँ पे डेटा नहीं शो हो रहा है, तो यहाँ पे डेटा मुझे शो कराना है। तो चलो यहाँ पे डेटा शो कराने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत सिंपल है। तो यहाँ पे एक प्राइवेट तरीके से हम फिर से इंजेक्ट कराने वाले हैं कार्ट में भी, कार्ट एपीआई को। कार्ट एपीआई सर्विस को मैंने यहाँ पे इंजेक्ट कराया। प्रोडक्ट नाम के एक वेरिएबल ले रहा हूँ जिसको एनी टाइप का डिफाइन करता हूँ, और इनिशियली इसको एरे पुट कर देता हूँ, ठीक है, एरे ब्लैंक रखता हूँ इसका, और उसके बाद एक यहाँ देता हूँ ऑल प्रोडक्ट्स।
ऑल प्रोडक्ट्स को भी एनी टाइप का रखता हूँ, इसको इनिशियली ज़ीरो रखता हूँ। एक्चुअली ऑल प्रोडक्ट्स बेसिकली यहाँ ऑल प्रोडक्ट्स अमाउंट के से डिनोट कर रहा हूँ मैं, ग्रैंड टोटल से, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सिंपली एन जी ऑन नेट पे क्या किया, this dot cart A P I dot get product data, जो भी प्रोडक्ट का डेटा है उसको हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सब्सक्राइब कर लेने वाले हैं, ठीक है। और रिस्पॉन्स में मैं क्या करूँगा, प्रोडक्ट्स में सारा रिस्पॉन्स पुट कर दूँगा, this dot products is equal response, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि दिस डॉट हमारा जो ऑल प्रोडक्ट्स है, this dot cart A P I dot get amount, get total amount, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पे सिंपली कॉल कर लिया। अभी क्या होगा, गेट गेट टोटल अमाउंट को ऑल प्रोडक्ट्स पे पुट कर दिया। इसको समझ में आ रहा होगा, बहुत सिंपल चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पे रफली नहीं कर रहा हूँ, बहुत सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, रिमूव प्रोडक्ट, रिमूव प्रोडक्ट नाम से एक वेरिएबल बनाया, वो मेथड बनाया। और इस मेथड में सबसे पहले आइटम के बिहाफ पे मैं सारी चीज़ कर रहा हूँ, तो आइटम को स्प्लाइस करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर आता हूँ और this dot cart A P I dot remove product, नहीं ऑल वाला नहीं, रिमूव कार्ड डेटा को सब्सक्राइब करते हैं। इसी तरीके से रिमूव ऑल प्रोडक्ट करता हूँ, ठीक है। रिमूव ऑल प्रोडक्ट में क्या करूँगा, एक बार मैं कंप्लीट डिलीट कर दूँगा। तो स्क्वायर ब्रैकेट क्यों लग गया, this dot cart A P I dot get remove all cart, और रिमूव ऑल कार्ट हो जाने के बाद अब फिर से आता हूँ cart dot H T M L पे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, सिंपली इंटरपोलेट कराना है एन जी फॉर के थ्रू। तो एन जी फॉर पे यहाँ पे क्या करता हूँ, एक वेरिएबल फिर से लेता हूँ आइटम नाम से, और कहाँ पर था वो, प्रोडक्ट्स में सारा डेटा हमारे पास रखा है, तो प्रोडक्ट्स का सारा डेटा आइटम पे आ गया। अब मैं इंटरपोलेशन कराने वाला हूँ और सेम हमारा डेटा यहाँ कार्ड पे भी डिस्प्ले हो जाएगा, ठीक है। तो इसको कराता हूँ, आप लोग देखते रहिए।
एक चीज़ और, हाँ, यहाँ पर हम एक वेरिएबल और लेंगे आई, जो को इंडेक्स से डिनोट करेंगे, नहीं तो हमारा आईडी में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा, ठीक है। तो इंडेक्स आई को हमारा आईडी से यहाँ पे वर्क होगा, तो आई के भी यहाँ पे वर्क करेंगे। तो देखो यहाँ पे सिंपली लिखेंगे आई प्लस, ठीक है, वन। अब ये अपने आप वन टू थ्री फोर फाइव करता जाएगा। बाकी यहाँ पे क्या करेंगे, item dot title, item dot description, item dot image, ये सारी चीज़ यहाँ पे इंटरपोलेट करा लेना है हमको। आइटम डॉट इमेज, और इसी तरीके से वन सेकेंड, यहाँ पे एक इमेज टैग होना चाहिए, इमेज टैग पे वर्क करेगा, नहीं तो टीडी में दिखेगा नहीं, एरर दिखेगा, ठीक है। इमेज ऐसे नहीं दिखता, इमेज आप इमेज एसआरसी के थ्रू ही करा सकते हैं। अभी मैं वैसे कर देता तो एरर दे देता, ठीक है। अब इस तरीके से सही दिखेगा। यहाँ स्टाइलिंग में थोड़ा सा विड्थ सेट कर देता हूँ बाय डिफ़ॉल्ट 120 पिक्सल, नहीं तो यहाँ पे फिर से बड़ी साइज़ में दिखने लगेगा फ़ोटो सारी, ठीक है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दे देता हूँ 120 पिक्सल रहना चाहिए। यहाँ पे आइटम डॉट डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं, यहाँ पे आइटम डॉट प्राइस कर देते हैं, यहाँ पे आइटम डॉट रेटिंग कर सकते हैं या क्वांटिटी कर सकते हैं, वॉट एवर जो भी आप चाहो, ठीक है। तो आइटम डॉट क्वांटिटी, क्वांटिटी का क्यू स्मॉल होना चाहिए, क्यू, ठीक है। एंड द लास्ट काम करते हैं, इसको हम आइटम डॉट टोटल कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम एक मेथड कॉल कर देते हैं डिलीट वाला। कहाँ है डिलीट वाला मेथड, ये रहा रिमूव प्रोडक्ट, ठीक है। रिमूव प्रोडक्ट को हम यहाँ पे कॉल करेंगे।
तो रिमूव प्रोडक्ट को यहाँ पे हमने कॉल कर लिया और एनी को हटा दूंगा, एनी यहाँ कोई काम का नहीं है। सेव कर देता हूँ, एक बार चेक कर लेता हूँ कि क्या ये हमारा आउटपुट कैसा दिख रहा है। तो अभी तो हमारा बाय डिफ़ॉल्ट ब्लैंक है, ठीक है। यहाँ देखो लोकल फोर टू पे किया तो ये ऑटोमेटिकली मुझे रिडायरेक्ट किया प्रोडक्ट्स में। चलो यहाँ से कुछ प्रोडक्ट ऐड करता हूँ, ऐड टू कार्ट करता हूँ। तो इसको एक कर लिया, दो कर लिया और तीन कर लिया। चलो कार्ट पे क्लिक करके देखता हूँ तो तीनों डेटा मुझे दिख रहे हैं। वाह, ये वर्क हो रहा है प्रॉपरली, बहुत शानदार। देखो प्रोडक्ट नेम पर प्रोडक्ट नेम, इमेज पे इमेज, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन, प्राइस पे प्राइस, क्वांटिटी पे क्वांटिटी, टोटल पे टोटल एंड एक्शन पे एक्शन। लेकिन अगर हम एक्शन पे देखो डिलीट कर रहे हैं, डिलीट कर रहे हैं, देखो डिलीट कर दिए तो इधर तो सही है, लेकिन हमारा ध्यान दो ऐड टू कार्ट पे तीन ही डेटा बना है, वो नहीं रिफ्रेश हो रहा, ठीक है। अभी भी देखो तीन ही लिखा है वहाँ पे, तो यहाँ पे ये चीज़ बहुत गड़बड़ है, इसको मुझे देखना पड़ेगा, है ना। एक बार फिर से आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आता हूँ, इसको रिमूव करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, लोड करता हूँ। देखो अभी ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो है। कार्ड पे क्लिक किया, कार्ड पे आ गया। मतलब हम हमने जो जो अभी तक किया सब कुछ प्रॉपरली वर्क कर रहा है, किसी में प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। लेकिन अब ये ट्रू फॉल्स के कंडीशन पे वर्क नहीं करूँगा। अब मैं यहाँ पे दूंगा अगर हमारे पास प्रोडक्ट हो, N G if products is dot length is equal या not equal zero, not equal zero हो तभी ये हमारा दिखे, ठीक है। नहीं तो देखो अब देखो हमारा नहीं है तो अब नहीं दिख रहा <laughs> अब एकदम सही चल रहा है, ठीक है। तो अब फॉल्स वाला कंडीशन भी पहले लगाते हैं, नीचे आते हैं, एक सेकंड इसको मिनिमाइज करते हैं यहाँ पे, तब ये वाला ट्रू होना चाहिए। तो ट्रू होने के केस में इसको इस पर क्या लिखना पड़ेगा कि जब यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्ट अगर ना हो तो ये वाला चलना चाहिए, तो इसको मैच कराना पड़ेगा ज़ीरो से। तो एक काम करते हैं, products dot length is equal equal zero, ठीक है। अगर इक्वल इक्वल ज़ीरो हो तो इसका मतलब ये ट्रू हो जाए। अब देखो देखो ये वर्क दिखने लगा, ठीक है। शॉप नाउ पे क्लिक करने पे आपको प्रोडक्ट्स पे रिडायरेक्ट कर दे। तो चलो शॉप नाउ कहाँ है, ये रहा। यहाँ पे राउटर लिंक हम फिर से लगा देता हूँ। तो यहाँ पे सिंपली ऐड करूँगा router link is equal slash products, ठीक है। जैसे यहाँ कोई क्लिक करेगा स्लैश प्रोडक्ट पे आपको रिडायरेक्ट कर देगा। तो यहाँ पे मैंने दिया प्रोडक्ट्स, स्लैश प्रोडक्ट्स, ठीक है, सेव कर देता हूँ इसको। सेव करके आपको चेक करा देता हूँ। देखो जैसे यहाँ क्लिक किया तो देखो प्रोडक्ट पे रिडायरेक्ट कर दिया मुझे, यूआरएल देखो प्रोडक्ट्स पे आ गया। अब यहाँ पे add to cart, add to cart किया, देखो दो हो गए, क्लिक करा तो यहाँ पे आ रहे हैं, डिलीट किया, फिर से डिलीट किया, अभी दो ही बना है। कार्ट तो एम्प्टी है लेकिन वहाँ पे दो ही बना है। <clears throat> तो इस चीज़ को भी चलो अभी एक बार क्लियर कर देते हैं, आपको फिर से दिखाते हैं। देखो हमारा नेब बार बन गया, कैटेगरी बन गया, प्रोडक्ट बन गया, और ऐड टू कार्ट कर रहा हूँ। फिर से मैंने ऐड टू कार्ट किया, फिर से ऐड टू कार्ट किया, फिर से ऐड टू कार्ट किया और फिर से ऐड टू कार्ट किया, ठीक है। तो यहाँ पे हमने ऐड टू कार्ट इतने सारे कर लिए, ये देखो। अब देखो यहाँ पे एक डिलीट किया, देखो करने अभी पाँच ही बना है, फिर किया अभी पाँच ही बना है, फिर किया फाइव बना है, फिर किया तो अभी पाँच ही बना है, लेकिन एम्प्टी हो गया हमारा कार्ड। तो चलो इसको फिक्स करते हैं सबसे पहले, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। तो एक काम करते हैं, ये हमने कहाँ पे कर रखा है, हेडर्स के अंदर, ठीक है। कॉल एपीआई पे आते हैं और यहाँ पर सबसे पहले तो एपीआई पे कहाँ है ऐड टू कार्ट। जब रिमूव कार्ट करते हैं तो क्या होगा, प्रोडक्ट लिस्ट हमारी रिफ्रेश हो जानी चाहिए। प्रोडक्ट का लिस्ट इज़ नेक्स्ट, और ये क्या होना चाहिए, this dot cart data list, ठीक है। अब ये हमारा प्रॉपरली वर्क करेगा, ठीक है, ये अपडेटेड डेटा दिखाएगा। तो चलो एक बार फिर से चेक करते हैं। शॉप नाउ पे आते हैं, अभी ज़ीरो है, इनिशियली एक ऐड किया, दो ऐड किया, तीन ऐड किया, चार ऐड किया, पाँच ऐड किया, सिक्स ऐड कर लिया, seven eight nine, nine data हमने ऐड कर लिया, ठीक है। देखो अब यहाँ पे दिख रहा है, अब देखो जैसे डिलीट करूँगा देखो एट हो गया, फिर डिलीट किया सेवन हो गया, फिर डिलीट किया सिक्स हुआ, फिर किया फाइव हुआ, फिर four three two one zero. अब हमारा ये पूरा प्रॉपरली वर्क करने लगा, ठीक है, एकदम फ्लिपकार्ट लाइट वर्जन जनरेट हो रहा है आप लोग के लिए। तो यहाँ पे सारी चीज़ें ऑलमोस्ट डन है। अब यहाँ पे नीचे हम तीन बटन लगाते हैं, एक टी आर और जनरेट करते हैं और टी डी लेते हैं, ठीक है। टी डी में तीन बटन और बनाएंगे, पहले कोल्स एंड फोर करते हैं और यहाँ पे हम देते हैं B T N, B T N hyphen danger, ठीक है। और यहाँ पर हम देते हैं एम्प्टी कार्ट, यहाँ पे एम्प्टी कार्ट नाम से एक बटन बना लेते हैं।
एम्प्टी कार्ट और दो और बना लेते हैं, एक एम्प्टी कार्ट हो जाएगा और एक हो जाएगा शॉप मोर कर देंगे। <laughs> चलिए यहाँ पे हम तीन बटन बनाएंगे, ठीक है, ये तो डिसाइड हम कर लिए। आपको एक चीज़ और बता दें कि जो भी ये प्रोजेक्ट बन रहा है ये आपको विजुअलिस्ट उसमें गिटहब पे मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको हम कॉपी करते हैं और कॉपी करने के बाद इसको हम थ्री टाइम्स पेस्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले डालते हैं शॉप मोर एंड इसको देते हैं वार्निंग टाइप का, और यहाँ पे चेकआउट दे देते हैं, इसको देते हैं प्राइमरी या सक्सेस, जो भी आप देना चाहो। मैं प्राइमरी दे देता हूँ चेकआउट का, चेकआउट मतलब पे करना, ठीक है। तो और यहाँ पे लास्ट में आप एक काम कर सकते हो, लास्ट में ग्रैंड टोटल भी दे सकते हो अगर आप देना चाहो तो। तो मैं दे ही देता हूँ ग्रैंड टोटल, अच्छा लगेगा थोड़ा सा ग्रैंड टोटल। तो यहाँ पे सक्सेस पहले कलर देता हूँ, चेकआउट ग्रीन कलर से अच्छा लगेगा। उसके बाद शॉप नाउ पे आता हूँ, हैं मजाक हो रहा था, ठीक है, एक दो, ठीक, क्लिक किया। अब देखो empty cart, shop more, checkout, ठीक है। इसको डिजाइनिंग से आप लोग को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आप लोग अपने हिसाब से मैनेज कर देना। चलो मैं अभी देख लेता हूँ, इसको भी कर देता हूँ, लेकिन डिज़ाइनिंग आई थिंक आप लोग हमसे ज़्यादा जानते हैं, तो आप हमसे ज़्यादा वर्क कर सकते हैं डिज़ाइनिंग पे। तो चलो इस एक काम कर लेते हैं, थोड़ा सा इस पर इसको देख ही लेते हैं। यहाँ पे आते हैं, स्टाइलिंग दे देते हैं थोड़ा सा, स्टाइल विड्थ, और यहाँ पर विड्थ हम दे देते हैं ट्वेंटी पिक्सल दे देते हैं, ट्वेंटी परसेंट देते हैं। और कॉपी किए इसको, और इसी तरीके से कॉपी, इसी तरीके से यहाँ पे भी copy paste, total copy paste कर दे रहे हैं, ठीक है। अब ये हमारा क्या करेगा कि ट्वेंटी टेन टेन एंड टेन, ठीक है। एक बार सेव करके चेक कर लेते हैं। शॉप मोर पे जाते हैं और फिर से इसको ऐड करते हैं, Add to cart पे आते हैं, सेव किया है। अब देखो अभी भी अच्छा वैसे ही दिख रहा है, ठीक है। तो चलो इस पे इसको थोड़ा सा एक बार और फिर देख लेते हैं क्या इशू है। आई थिंक कुछ गड़बड़ हो रहा है, कहीं कहीं तो गड़बड़ हो रहा है। <laughs> आई थिंक टाइटल वाला ज़्यादा लंबा होने की वजह से इसको कंजस्टेड कर दे रहा है आई थिंक, हाँ थोड़ा सा मुझे लग रहा है। टोटल क्वांटिटी कहाँ पे इशू है, प्रोडक्ट नेम, ठीक है, एक काम करते हैं, हम्म ठीक है, अब सही है। एक्चुअली टाइटल नेम में थोड़ा सा लंबा चौड़ा हो जा रहा था, इस वजह से टाइटल नेम को देखो कंजस्टेड कर दिया। अब देखो एकदम हमारा सही है। Empty cart, shop more, checkout, एक टीडी और बना लेते हैं ग्रैंड टोटल नाम से, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं हमारा ग्रैंड, अच्छा रिमूव ऑल को पहले कॉल कर लेते हैं मेथड पे। तो जहाँ पे एम्प्टी कार्ट है यहाँ पे कॉल कर देते हैं क्लिक मेथड के थ्रू, क्लिक इवेंट के थ्रू। तो क्लिक इवेंट के थ्रू यहाँ पे इसको कॉल करने के बाद क्या होगा कि एक बार में डेटा पूरा इरेज हो जाएगा। शॉप मोर पे क्या करेंगे, राउटर लिंक लगा देंगे, प्रोडक्ट्स वाले को स्लैश प्रोडक्ट्स लिख दे देंगे, एंड चेकआउट ऐसे ही रहने देंगे क्योंकि चेकआउट पे आपको पेमेंट करना नहीं है। पेमेंट करना होगा तो बताना, मैं लगा दूंगा अपना पेमेंट गेटवे, ठीक है। वैसे पेमेंट गेटवे का मैंने वीडियो बनाया है, आप लोग चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको गूगल पेमेंट पेमेंट गेटवे कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है वो पता है, देख लेना, उसके हिसाब से वर्क हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर add to cart, add to cart पे शॉप मोर पे करें तो शॉप मोर पे आ गए, ठीक हो, ठीक है। फिर से आया यहाँ पे तीन हो गया डेटा। अब यहाँ पर आते हैं, ठीक। तो ये तीनों चीज़ें डन हो चुकी हैं, आई थिंक ये आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब आते हैं अपने कोड पे और थोड़ा सा लास्ट पे आते हैं और यहाँ पर हम एक ग्रैंड टोटल को भी ऐड करते हैं क्योंकि ये हमारा फाइनलाइज सेक्शन है। यहाँ से हम फाइनलाइज कर देंगे और इस पे आते हैं, स्ट्रॉन्ग टैग के साथ हम लिखते हैं टोटल आप आई एन आर में भी लिख सकते हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। हालांकि मैंने आ, मतलब डॉलर में किया है, लेकिन यहाँ पे आई एन आर भी डाल के दिखा रहा हूँ कि आप इस तरीके से आई एन आर लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रैंड टोटल आपको इंटरपोलेट करना पड़ेगा, इंटरपोलेशन आपको जो भी जिसमें भी डेटा आ रहा है। चलो मैं देख लेता हूँ, मेरा इसमें मेरा ऑल प्रोडक्ट्स पे आ रहा है, ठीक है। तो मैं ऑल प्रोडक्ट्स को यहाँ पे प्रिंट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा, सेव करूँगा और हमारा एक बार चेक करता हूँ ऐड टू कार्ट पे, add to cart, add to cart click किया, ग्रैंड टोटल आईएनआर ब्लैंक आ रहा है। एक सेकेंड, आई थिंक कुछ इशू है, वन सेकेंड देख लेता हूँ क्या इशू है। कहाँ पर एरर है, आ गया, ठीक है। एक्चुअली थोड़ा सा एरर था, वो मैंने डेटा टाइप गलत लिख दिया था, नंबर टाइप का था, मैं एन लिख दिया था, ठीक है। Okay now fine, add to cart, add to cart. अब तीन डेटा मैंने लिया, तीनों को देखो ग्रैंड टोटल है, एक भी डिलीट करोगे तो ग्रैंड टोटल से रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। बैलेंस देखो, सपोज इन केस अगर कोई भी आप डेटा चाहो रिमूव करना, एम्प्टी करोगे तो एम्प्टी हो जाएगा, चेकआउट करोगे चेकआउट, शॉप मोर करोगे शॉप मोर, ठीक है। तो प्रोजेक्ट एकदम वर्क कर रहा है, फ्लिपकार्ट का लाइट वर्जन जनरेट हो चुका है ई कार्ट। तो आप लोग वीडियो देख के आप थम्स अप कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, कमेंट में जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही है तो कर दीजिए। लेकिन मैं तो यही कहूँगा, अगर आप एक एक चीज़ देखते चलेंगे, एक एक चीज़ करेंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं होगी, ठीक है। तो उम्मीद यही है कि आप लोग के एरर्स ना आए। अगर एरर्स आते हैं तो आप लोग हमें बेझिझक कमेंट करिए। अब मैं फ्री हो चुका हूँ आपको बताने के लिए। हालांकि मैंने दो तीन काम एक साथ लिया हूँ तो इस वजह से मैं थोड़ा सा ज़्यादा बिजी हूँ, बट बहुत ही जल्दी मैं आपको आपके मतलब ट्वेंटी फोर आवर सर्विस देने के लिए तैयार हो जाऊँगा, क्योंकि मैं खुद का अपनी कंपनी स्टैंड कर रहा हूँ। और आप लोग अगर अच्छे से मेहनत करेंगे तो हम लोग हम आपको भी हायर कर सकते हैं रिमोट वर्क पे, लेकिन उससे पहले आपको अच्छे से स्टैंड होना पड़ेगा, अच्छे से कोडिंग आनी चाहिए एकदम शानदार तरीके से, ठीक है। सो ये रहा हमारा आज का प्रोजेक्ट। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट दीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, थम्स अप ज़रूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले bye bye. Keep practice, keep coding, take care. और वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में एटलीस्ट इतना लिख के ज़रूर बताएं कि वीडियो कैसा लगता है आपको, ठीक है। तो मिलते हैं वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। कोई भी हेल्प चाहिए तो आप हमें कमेंट बेझिझक कर दीजिए, ठीक है।